Hey guys, welcome back to my channel, myself Prachi and होने वाली सीएमए प्राची। गाइस आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एसएफएम जो हमारा CMA FINAL का सब्जेक्ट है उसकी थ्योरी। गाइस थ्योरी का डिस्कस करने का हमेशा की तरह दो मोटिव है मेरा। पहला तो objective type questions and दूसरा theory questions, ठीक है। तो गाइस मैं मानती हूँ कि एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, बट गाइस इसमें थ्योरी सब्जेक्ट थ्योरी पोर्शन है और मैं चाहती हूँ वो डिस्कस कर ले सो that ना हम लोग को बैकअप प्लान की तरह यूज आएगा ये, ठीक है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। पहला थ्योरी चैप्टर हमारा है study note number four, institution of financial markers markets, ठीक है, institution of finance market. What are the basic element of well-being function of financial system? Financial system को चलाने के लिए कौन से बेसिक एलिमेंट्स है गाइस? तो देखो सबसे पहले स्ट्रॉन्ग और लीगल इन्वायरमेंट होना चाहिए, स्टेबल मनी होना चाहिए, साउंड पब्लिक फाइनेंस होना चाहिए, एक सेंट्रल बैंक होना चाहिए, एक साउंड बैंकिंग सिस्टम होना चाहिए, इंफॉर्मेशन सिस्टम होना चाहिए और सिक्योरिटी मार्केट होना चाहिए, ठीक है। Legal environment, stable money, public finance, central bank, sound banking system, information system, security market. Okay, brief में हमको डिस्कस करना है फाइनेंशियल सिस्टम के इम्पोर्टेंस, ठीक है। तो पहला क्या, मोबिलाइज एंड एलोकेट सेविंग्स। हम लोग क्या करते हैं, मोबिलाइज करते हैं और एलोकेट करते हैं अपनी सेविंग्स को एफिशिएंटली और इफेक्टिवली। मॉनिटर करते हैं कॉर्पोरेट परफॉर्मेंस को। The operator of financial system not only select the project that are to be found, uh, funded but also monitor performance of investment carefully, ठीक है। फाइनेंशियल सिस्टम जो होता है वो क्या करता है, सेलेक्ट करता है प्रोजेक्ट हमारे लिए और फंड को मॉनिटर भी करता है साथ साथ पे। Then provide payment and settlement functions. तो जो फाइनेंशियल सिस्टम होता है वो प्रोवाइड करता है हमको एडुकेट, एडुकेट पेमेंट करवाता है और सेटलमेंट फंड सिस्टम को बताता है टू इट्स इन्वेस्टर्स, इन्वेस्टर्स को बताता है और, अ, एक्सचेंज करता है गुड्स और सर्विसेज, ट्रांसफर करता है economic resources through time and across geographical regions and industries. These depositories and clearing, clearing houses are in charge of clearing and settlement mechanism. Okay. Optimum allocate करता है रिस्क बियरिंग एंड रिडक्शन को, प्राइस रेटेड इंफॉर्मेशन ऑफर करता है अपने को, पोर्टफोलियो एडजस्टमेंट फैसिलिटीज, फिर lower the cost of transaction and promote करता है हमारे फाइनेंशियल डीपिंग एंड ब्रॉडनिंग, ब्रॉडनिंग को।
सॉरी, फाइनेंशियल डेपिंग का क्या मतलब होता है गाइस? डेपनिंग का मतलब होता है कि इंक्रीज करना financial asset as per percentage of GDP. Okay, GDP के परसेंटेज में फाइनेंशियल एसेट्स को बढ़ाना। फाइनेंशियल डेप्थ जो है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फाइनेंशियल सिस्टम के लिए। ये मेजर करता है साइज ऑफ फाइनेंस, ठीक है, इंटरमीडिएटरी सेक्टर में। और, अ, बॉर्डरिंग का मतलब होता है बिल्डिंग करना एक increase number of variety of participants and instruments, ठीक है, बिल्ड करना एक बहुत सारे वैरायटी ऑफ पार्टिसिपेंट्स को। The financial system thus promote the process of financial deepening and broadening, ठीक है। तो फाइनेंशियल सिस्टम क्या करता है, प्रमोट करता है इस प्रोसेस को, ठीक है गाइस। आई होप आप लोग को यहाँ तक समझ में आई होगी चीज़ें। अपन थोड़ा लर्न करने का कोशिश करते हैं। चलो, फाइनेंशियल सिस्टम के इंपॉर्टेंट फंक्शंस, ठीक है, मोबिलाइज करना अपनी सेविंग्स को, मॉनिटर करना कॉर्पोरेट परफॉर्मेंस को, प्रोवाइड करना payment and settlement systems, optimum करना रिस्क बियरिंग एंड रिडक्शन करना, प्राइस रेटेड इंफॉर्मेशन, फिर ऑफर करना पोर्टफोलियो एडजस्टमेंट्स, लोअर करना कॉस्ट को और प्रमोट करना प्रोसेस को फाइनेंशियल डेप्थिंग और ब्रॉडनिंग की। फाइनेंशियल डेप्थिंग क्या बताई थी मैं, फाइनेंशियल एसेट्स को इंक्रीज करना जीडीपी के परसेंटेज से, और ब्रॉडनिंग का क्या मतलब बताई थी, प्रमोट करना फाइनेंशियल सिस्टम को, अ, और बिल्ड करना ज़्यादा से ज़्यादा वेराइटी सो दैट सब लोग पार्टिसिपेट कर पाए। आगे बढ़ते हैं, what are the tools and technique used by RBI to maintain financial stability. Financial stability के मेंटेन करने के लिए आरबीआई कौन कौन सी टेक्निक यूज करता है? तो गाइस देखो, सबसे पहले अपन देखते हैं कि फाइनेंशियल स्ट्रेस इंडिकेटर। सबसे पहले वो फाइनेंशियल स्ट्रेस इंडिकेटर लगाता है, ठीक है, बैंकिंग सेक्टर वगैरह में सिस्टमैटिक लिक्विडेटिंग इंडिकेटर्स लगाता है। असेट के स्ट्रेस, असेट्स की जो स्ट्रेस अवेलेबिलिटी होती है उसके लिए फिस्कल स्ट्रेस इंडिकेटर लगाता है, नेटवर्क मॉडलिंग, बैंकिंग स्टेबिलिटी और बैंकिंग स्टेबिलिटी मेजर्स लेता है। ओके गाइस, ये एक एक लाइन का है, आप, अ, नहीं लिख पाएंगे, याद करना पड़ेगा क्योंकि इसको तो, ठीक है। तो अपन क्या करेंगे, इसको बस पॉइंट वाइज देख लेते हैं, बुलेट से याद कर लेते हैं। ओके, कौन कौन सी टेक्निक है जो आरबीआई यूज करता है? तो देखो, financial stress indicator, systematical liquidity indicators, fiscal stress indicator, network model, banking stability और बैंकिंग स्टेबिलिटी एक इंडिकेटर है, एक मेजर है।
गाइस हम लोग को डिफरेंस देखना है बैंकिंग और एनबीएफसी के बीच का डिफरेंस। तो बैंक और एनबीएफसी जो दोनों है ना वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है और फाइनेंशियल सिस्टम है। वो एनबीएफसी जो है ना वो लीड करती है और मेक करती है इन्वेस्टमेंट्स, और उसका एक्टिविटी होता है कि वो एक्ने करे बैंक्स को, ठीक है। दो डिफरेंस होता है, जो एनबीएफसी ना वो एक्सेप्ट नहीं कर सकती डीडी, ठीक है, और एनबीएफसी ना वो पार्ट पेमेंट नहीं एक्सेप्ट करती है। Settlement system can not issue cheque, cheque जो अपन सेल्फ में ड्रॉ करते हैं वो नहीं कर सकती। Okay, deposit insurance facility of deposit insurance and credit guarantee corporation is not available, ठीक है गाइस। ये तीन काम है जो एनबीएफसी नहीं कर सकती। एनबीएफसी डीडी नहीं लेती, ओके, वो पार्ट पेमेंट सेटलमेंट नहीं करवाती, चेक खुद पे अपन डेवलप ड्रॉ नहीं कर सकते, और डेवलपमेंट इंश्योरेंस फैसिलिटीज जो होती है ना, deposit sorry deposit insurance facilities जो होती है, क्रेडिट गारंटी कॉर्पोरेशन वगैरह, वो अवेलेबल नहीं होती है। देन गाइस हमको कुछ इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट रेगुलेशंस बताने हैं एनबीएफसी के, ओके। तो देखो जो एनबीएफसी होती है ना वो ऑल ओवर एक्सेप्ट करती है पब्लिक डिपॉजिट मिनिमम ट्वेल्व मंथ के लिए और मैक्सिमम सिक्सटीन मंथ के लिए, ओके गाइस, याद रखना ट्वेल्व मंथ मिनिमम और सिक्सटीन मंथ मैक्सिमम। जो एनबीएफसी होती है can not offer interest rate higher than ceiling limit prescribe by RBI. RBI जो रेट बोल देती है उससे ज़्यादा वो नहीं दे सकती एनबीएफसी। अभी जो उसका रेट है वो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंटेज चल रहा है, ठीक है गाइस। और इंटरेस्ट जो पे करते हैं वो कंपाउंड हो जाता है, ठीक है। एनबीएफसी जो होती है ना वो कैन नॉट ऑफर गिफ्ट्स और इंसेंटिव्स ऑफर्स नहीं कर सकती, एडिशनल बेनिफिट्स कर सकती है, ठीक है। एनबीएफसी जो होती है वो minimum investment grade credit rating के हिसाब से देती है। जो डिपॉजिट एनबीएफसी के साथ होता है वो इंश्योर्ड नहीं हो सकता, ठीक है। उसके बाद फिर the repayment of deposit by NBFC is not guaranteed by RBI. RBI guarantee नहीं देता इसके रिपेमेंट की डिपॉजिट की, ठीक है। उसके बाद सर्टन मैंडेटरी डिस्क्लोजर करने पड़ते हैं इन कंपनीज को। गाइस शॉर्ट रिवीजन कर लेते हैं एनबीएफसी का अपन। सबसे पहले तो जो एनबीएफसी एक्सेप्ट करती है पब्लिक डिपॉजिट वो बारह महीने के लिए कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा साठ महीने के लिए करती है। ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट दे सकती है अभी का जो है, और वो आरबीआई जो बोलती है उससे ज़्यादा नहीं दे सकती। वो कोई गिफ्ट इंसेंटिव नहीं देती बट एडिशनल बेनिफिट दे सकती है। एनबीएफसी जो होती है वो ग्रेट क्रेडिट रेटिंग के हिसाब से करती है, वो डिपॉजिट को इंश्योर नहीं करती, गारंटी आरबीआई उसकी नहीं देता, उसके जो मैंडेटरी डिस्क्लोजर है वो करने पड़ते हैं। इसके बाद गाइज हम लोग कुछ तीन रेशियोज दिए हुए हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। What are the direct instrument use by RBI to formulate money monetary policies, ठीक है। तो सीआरआर होता है गाइस कैश रिजर्व रेशियो, ये अपन बारहवीं के इकोनॉमिक्स में पढ़ चुके हैं, आई होप आप भूल चुके होंगे इसलिए हम लोग डबल पढ़ रहे हैं।
ठीक है, तो देखो सीआरआर जो होता है the share of net demand and time liability that bank must maintain, मतलब नेट डिमांड और टाइम लायबिलिटी जो एक बैंक को मेंटेन करना पड़ता है as cash balance with RBI. Okay guys, RBI जो रहता है उसको बैंक को मेंटेन करने का काम होता है, इसलिए वो बोलते हैं कि कुछ परसेंटेज तुम ना संभाल के कैश के रूप में रखो। फिर जो आरबीआई रहता है वो रिक्वायर्ड करता है बैंक को कि तुम मेंटेन करो certain amount of cash as a reserve of percentage of their deposit to ensure that bank have sufficient cash to cover customer withdrawal. और ये क्यों करते हैं? सो that ना समझ लो कि आज 100 लोग डिपॉजिट करके गए और 200 लोग विड्रॉ करने आ गए, तो गाइस विड्रॉल जो रहेगा उसको अपन कैसे बैलेंस करेंगे, इस, इसलिए हमको सफिशिएंट कैश रखना पड़ता है। ठीक है, the adjustment of a ratio is done by instrument of monetary policy depending upon the prevailing conditions. Condition के हिसाब से अपन को करना पड़ता है। Our centralized and computerized system allow for, हमारा जो सिस्टम रहता है ना वो एफिशिएंटली और एक्यूरेटली मॉनिटर करता है बैलेंस को, जो कि अपन आरबीआई के साथ मेंटेन करते हैं। फिर गाइस अपना आता है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, जो कि एक नेट डिमांड और टाइम डिमांड लायबिलिटी होती है बैंक के साथ, जो मेंटेन करता है सेफ और लिक्विड एसेट्स के लिए as government, government asset cash और लोन दोनों में रख सकता है अपन, कैश और गोल्ड में। ओके, ठीक है, net demand and time liability होती है, बैंक मेंटेन करता है सेफ और लिक्विड एसेट्स के लिए गवर्नमेंट सिक्योरिटी जैसे कि कैश और गोल्ड पे। Okay guys, then refinance facilities, sector specified finance facilities against lending of export sector provided to bank, exchange और अदर कमर्शियल पेपर। ठीक है, it is also signal of mid term monetary policy, not so relevant, दो ऊपर वाले काम के थे। ओके गाइस, आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हुआ होगा इस, अ, चैप्टर की थ्योरी। इसके बाद अपन नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं। ठीक है, तो चलो गाइस हम लोग कैपिटल मार्केट की थ्योरी डिस्कस करते हैं। शॉर्ट आउट हमको बताना है buyback of shares by the company. Okay guys, the process of a buyback of a shares are not permitted in India. ठीक है गाइस, ये बहुत ज़्यादा थ्योरी दिया हुआ है हिस्ट्री का, जो कि बिल्कुल भी मुझे रेलेवेंट नहीं लगता, तो मैं नहीं पढ़ूँगी। Buyback is a method of huge impact in PE ratio of a company. ठीक है गाइस, प्रॉफिट अर्निंग रेशियो में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। इसके क्या एडवांटेज है कि गाइस बायबैक का मतलब बता दूं मैं आपको। बायबैक मतलब खुद के शेयर, ओन शेयर को वापस से परचेज करना मार्केट से, ओन शेयर को परचेज करना मार्केट से।
ठीक है, उसको बोलते हैं बायबैक। इसके एडवांटेज ये कि अपन ना एलोकेट कर सकते हैं अपने हिसाब से अपने रिसोर्सेज, प्राइस, प्राइस स्टेबिलिटी देख सकते हैं, टैक्स में एडवांटेज ले सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं अपना कंट्रोल, सेविंग कर सकते हैं होस्टाइल टेक ओवर को, और कैपिटल अप्रिसिएशन कर सकते हैं। ठीक है गाइस, जो शेयर प्राइस रहता है वो मैनिपुलेट कर सकते हैं प्रमोटर लोग, स्पेक्यूलेटर लोग, ठीक है, बायबैक के थ्रू। गाइस मैं एक और बार याद करवा देती हूँ एडवांटेज क्या कि एफिशिएंट एलोकेट कर सकते हैं, प्राइस स्टेबिलिटी मिलती है, होस्टाइल टेक ओवर को बचा सकते हैं, टैक्स बेनिफिट्स मिलता है, कंट्रोल कर सकते हैं, कैपिटल अप्रिसिएशन होता है। ओके गाइस, आगे बढ़ते हैं अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो कि है डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स कौन होते हैं। The security such as shares, debentures, bond, government security, MF units etcetera now kept is electronic. आजकल इलेक्ट्रॉनिक मोड में रखते हैं, पहले फिजिकल मोड पे रखते थे। तो जब इस प्रोसेस को जब अपन डीमटेरियलाइज करते हैं, मतलब मटेरियल से हटाने को बोलते हैं डीमटेरियलाइज करना, ठीक है। This speed up the process of a sale, ये स्पीड कर देती है sale, purchase, transmission of securities को। और दिस सर्विस ऑफ डीमटेरियलाइजेशन और rematerialisation, transfer, sale etcetera provided by depositories registered under SEBI. The depository participant thus is an agent of the depository which act as intermediary, मतलब इंटरमीडिएट की तरह काम करता है डिपॉजिटरी और इन्वेस्टर के बीच में। जो इन्वेस्टर रहता है वो अवेल कर सकता है डिपॉजिटरी से रिलेटेड कोई भी services by opening depository account, जिसको अपन हिंदी में बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं, आई मीन लेमैन लैंग्वेज बोलते हैं डीमैट अकाउंट, ठीक है, जिसमें डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स जो रहते हैं उन लोग कोई भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं और कोई भी सर्विसेज ले सकते हैं। The share and security are converted into electronic form, इसमें शेयर्स जो रहते हैं ना इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं अ-, अलग से, ठीक है। और कॉर्पोरेट बेनिफिट जैसे कि bonus, spot, uh, stock splits, dividend वगैरह अपन को मिल सकता है, ठीक है। और उसके its agent that is depository participants, जो डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स होते हैं ना उन लोग एजेंट की तरह काम करते हैं इसमें। ओके गाइस, आई होप आप लोग को ये समझ में आया होगा। अपन एक और बार डिस्कस कर लेते हैं सो that अपन को लर्न करने में इजी होगा। तो बता दूं मैं, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स जो होते हैं ना, जैसे कि security shares, debentures, bonds, government securities जो होती है ना, जो एमएफ यूनिट्स होते हैं वो लोग, वो लोग क्या करते हैं, म्यूचुअल फंड्स यूनिट्स वगैरह जो होते हैं ना, उसको आजकल इलेक्ट्रॉनिक मोड में रखते हैं, तो उसको डीमटेरियलाइज कर दिया गया। तो जो सर्विस होती है ना इसकी चेंज करने की डीमटेरियलाइजेशन, तो सेबी जो रहती है वो, और जो, जो सेबी रहती है और जो ग्राहक रहता है, आई मीन जो बायर होता है, उनके बीच में एक होती है डिपॉजिट, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट, जो कि एक एजेंट के थ्रू इंटरमीडिएटरी सर्विसेज देती है इन्वेस्टर और सेबी के बीच में काम करके। इन्वेस्टर को जो भी सर्विसेज चाहिए रहती है ना वो इनसे ले सकता है, और डीमैट अकाउंट खुलवाने की और बाकी जो भी फैसिलिटीज चाहिए वो सब ये लोग पार्ट-, अ, देते हैं, ठीक है। तो आप मान लो कि एक एजेंट होता है, सो that आपको याद रहेगा एग्जाम के टाइम पे।
आगे बढ़ते हैं, इसके एडवांटेज क्या होंगे। अब देखो कैपिटल मार्केट के लिए क्या एडवांटेज होगा। There are various advantage for different stakeholder. सारे स्टेक होल्डर के लिए अलग अलग एडवांटेज है। पहले कैपिटल के लिए देख लेते हैं। कैपिटल मार्केट में क्या होगा कि रिड्यूस होता है रिस्क और बैड डिलीवरी, मतलब डिलीवरी लेट होती है तो गाइस बहुत नुकसान हो जाता है अगर ट्रेडर है तो उसको, ठीक है। एलिमिनेट करता है अपना वर्क, पेपर वर्क वगैरह वगैरह, टाइम सेव करता है, मनी सेव करता है, टाइम सेविंग करता है। There is no odd lot, कोई भी ऑड लॉट प्रॉब्लम नहीं होती इसमें, और फैसिलिटेट करता है स्टॉक लेंडिंग, ठीक है गाइस। <coughs> आगे बढ़ते हैं। अब इन्वेस्टर को क्या फायदा होता है, ये रिड्यूस करता है उसका रिस्क, ठीक है, लिक्विडिटी प्रोवाइड करता है। The depository hold shares in, uh, electronic form, so investor are free from the physical holding. Physical holding से वो लोग फ्री हो जाते हैं। ये रिड्यूस करता है cost of stamp duty, transaction cost और ब्रोकरेज वगैरह। ये असिस्ट करता है इन्वेस्टर को लोन के against. Okay guys, corporate sector को क्या फायदा देता है, ये प्रोवाइड करता है उनको इन्फॉर्मेशन, अपडेट करता है information, name and address investors की, बिल्डअप करता है इमेज ऑफ अ कंपनी सबके सामने, कॉस्ट को कम से कम करता है, एफिशिएंसी को इंक्रीज करता है और बेटर फैसिलिटेशन करता है अपने कम्युनिकेशन का। ओके गाइस, ठीक है, तो अब डिस्कस करते हैं कि क्या एडवांटेज है अपनी ऑप्शनल कन्वर्टेबल डिबेंचर्स के। गाइस बहुत सारे डिबेंचर ऐसे होते हैं जिनके पास अपने पास ऑप्शन होता है कि अपन ना चेंज कर सकते हैं अपने स्टेटस, जैसे कि अपना व्हाट्सएप स्टेटस चेंज करते हैं ना, वैसे कन्वर्टेबल डिबेंचर्स होते हैं। इसके पास ऑप्शंस होते हैं to get converted into equity. आज हम डेप्ट होल्डर है, कल से हम ओनर बन सकते हैं इक्विटी लेकर। ओके गाइस, तो इसको अपन कन्वर्ट करा सकते हैं। तो उसके क्या फायदे होते हैं, तो देखो इशूअर के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होता है कि क्वासी इक्विटी हो जाता है। जैसे कि हम लोग का फाइनेंस, अ, फाइनेंस इंस्टीट्यूशन होता है ना, तो वो रिड्यूस हो जाता है inherited options of और conversion. Since there is converted equity they need not to be repaid in future. आई मेरे को पता था गाइस कि अपन को ना, आ, डिबेंचर्स होता है ना, तो उसको पे करना पड़ता है। इक्विटी होता तो पे करने की क्या जरूरत है, तो पे नहीं करना पड़ता है। इसलिए ईश्वर के सबसे बड़ा फायदा तो यही होता है हमेशा। Then high equity line, it is possible to maintain equity price at high level. Equity price को मेंटेन करना हाई लेवल में इजी होता है। इसमें ऑड लॉट शेयर्स होते हैं जो कन्वर्ट हो जाते हैं अपने डिबेंचर्स में, हेंस अपने को लोअर लगता है cost. Okay guys, then dispensary ownerships कैसे होगा, optionally convertible debentures able to achieve wide dispensal of equity ownership in small lots. Small lots में ये लोग कन्वर्जन हो जाते हैं, ठीक है। मार्केटेबिलिटी में कैसे होता है कि issue will be become significance easily, धीरे मतलब सरल हो जाता है कह सकते हैं मार्केट में इशू होना, ठीक है। और एक्सपेंसेस जो रहते हैं वो एक्सपेक्टेड रहते हैं कि कम हो जाएँगे जैसे जैसे अमाउंट बढ़ता है।
इन्वेस्टर के लिए क्या फ़ायदा होगा कि उसको क्या होगा, अक्रूड इंटरेस्ट मिलेगा। Investor get accrued interest during the period of a, मतलब जितने दिन वो लोग के पास ऐसे uh, वो पीरियड चल जाएगा ना, गेस्टेशन पीरियड, उतने देर तक उसको फायदा होगा, अक्रूड इंटरेस्ट मिलेगा। Start receiving dividend once the project, जैसी प्रोजेक्ट कन्वर्ट हो जाएगा हमको डिविडेंड मिलना स्टार्ट हो जाएगा, और ये एफिशिएंट जेस्चर होता है हमारे लिए, ठीक है। इन्वेस्टर एंड टू जीरो। उसके बाद फिर secured investments, the investment is secured against the assets of a company as against company deposit which are unsecured. जो इन्वेस्टमेंट्स होते हैं ना वो सिक्योर्ड होते हैं कंपनी के एसेट्स के बदले, ठीक है। तो जो कंपनी की डिपॉजिट है वो अनसिक्योर हो जाते हैं, ठीक है गाइस। तो अपने को एक सिक्योर इन्वेस्टमेंट मिल जाता है, इक्विटी रखे मतलब सिक्योर ऐसा, ठीक है। कैपिटल गेन हम लोग को ऐसा भी हो सकता है कि कन्वर्जन के बाद हमको जो, जो इंटरेस्ट रेट कम था, अब अपन तो ओनर बन गए तो अपन को डिविडेंड मिलेगा, तो मे बी हम लोग को ज़्यादा मिलेगा, तो हमको कैपिटल गेन हो सकता है। गवर्नमेंट को क्या फ़ायदा है कि जो डिबेंचर रहता है ना वो हेल्प करता है हमको मोबिलाइज करने में रिसोर्सेज पब्लिक के बीच में, और जो इक्विटी रहता है ना इक्विटी इन्वेस्टर्स में, ठीक है। उसके बाद फिर thereby reducing the pressure of financial institutions, इसमें ना प्रेशर कम हो जाता है, इक्विटी जैसी आता है ना वैसी मैनेजमेंट करना कम हो जाता है, मैनेज कम करना पड़ता है, तो इसलिए ये हमारा गवर्नमेंट के लिए भी इजी होता है। सूटेबल टैक्स अमेंडमेंट्स आते रहते हैं, बेनिफिट्स आते रहते हैं प्रमोट करने के लिए, इंस्ट्रूमेंट सेफगार्ड करने के लिए, इंकरेज करने के लिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इक्विटी पार्टिसिपेंट्स होए, ठीक है। <coughs> जो कि हायर कंप्लायंस करते हैं कॉर्पोरेट लॉज में, और ऑर्गेनाइजेशन जो रहता है वो मॉनिटर करता है ज़्यादा एफिशिएंसी से। देन गेस नेक्स्ट हमारा है net assets value. Guys net assets value का कोई क्वेश्चन आ नहीं सकता क्योंकि प्रैक्टिकल पोर्शन है तो अपन डिस्कस नहीं कर रहे हैं। Then explain briefly the features of money market. Money market का इंडिया में क्या फीचर्स है ये आ सकता है एग्जाम में, और ये हमारे स्टडी नोट का लास्ट क्वेश्चन भी है, तो चलो देख लेते हैं क्या है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले क्या instrument as that are traded. कुछ इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं गाइस जो ट्रेडेड होते हैं, जैसे कि certificate of deposit, inter bank participation certificate, और फिर commercial bank, treasury bank, call money, notice money, repo, ये सब जो है ना वो सब क्या होते हैं, इंस्ट्रूमेंट डेटा ट्रेडेड होते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर large number of participants, the main participants of money market कौन रहते हैं, लार्ज लेंडर्स होते हैं, म्यूचुअल फंड्स कंपनीज होती है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट लाइक आरबीआई होती है, शेड्यूल बैंक्स होते हैं, लार्ज बोरोवर्स होते हैं, ठीक है गाइस। देन क्या है, ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर्स होते हैं, जैसे कि commercial bank, other bank, cooperative bank और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज। और फिर अनऑर्गेनाइज सेक्टर क्या होते हैं, इंडिजीनियस बैंक, मतलब जो बैंक इंडिया से बिलोंग करता है।
Then unorganized money lenders for Nidhi chit funds. Zone centered, pure competition, price determine are lower, flexibility और size of money market. Guys ये सब चीज़ जो है ना वो फीचर्स है मनी मार्केट के। मैं फिर से आपको याद करवा देती हूँ। इंस्ट्रूमेंट ट्रेड होते हैं तो मनी मार्केट का वो एक फीचर है कि ट्रेडेड रहते हैं। लार्ज नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट, बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स होते हैं, दूसरा फायदा है, ठीक है, फायदा इन द सेंस फीचर है। तीसरा फीचर क्या है कि ये क्या होता है, जोन क्राइटेरिया, मतलब ना जो मनी मार्केट होता है ना, tendency to concentrate on some center serve, कुछ ना ही सेंटर सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, उस पर लोग ध्यान देते हैं उसके टाइम, नेचर और नीड के हिसाब से। प्योर कंपटीशन और हेल्दी कंपटीशन रहता है इनके बीच में, तो ये चौथा इसका फीचर है। पांचवा क्या है कि प्राइस डिफरेंस जो रहता है ना, दो के बीच का जो डिफरेंस है वो लोअर ही होता है। फ्लेक्सिबिलिटी इन रेगुलेशन, रेगुलेशन ज़्यादा नाटक नहीं करता, बहुत ज़्यादा कंप्लायंस नहीं करने बोलता, तो फ्लेक्सिबल है। साइज क्या रहता है मार्केट का, होलसेल मार्केट टाइप फीलिंग आती है, लार्ज वॉल्यूम में खरीदो और आपको चीप रेट में मिलेगा, तो ये साइज उसका ऐसा रहता है। ठीक है गाइस, इसी के साथ हमारा ये स्टडी नोट खत्म होता है। इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे next study note. Next topic discuss करते हैं हमारा कमोडिटी एक्सचेंज स्टडी नोट का। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले पूछ रहे हैं कि why are commodity derivatives are important, मतलब क्यों जरूरी होता है। तो कमोडिटी डेरिवेटिव्स प्ले करता है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल रिस्क मैनेजमेंट में। Okay guys, we know that price of a commodity, metal, shares, currency fluctuate over the time. Fluctuate होता है, उस वजह से ना इसमें बहुत रिस्क होता है। The possibility of adverse pricing changes in future create risk. Adverse मतलब समझ लो आपने सौ रुपए में कोई खरीदा तो इसका प्राइस नाइन्टी हो सकता है, एटी हो सकता है, टेन भी हो सकता है, इसका प्राइस वन हंड्रेड टेन, टू हंड्रेड भी हो सकता है। तो ये जो एडवर्स चेंज होता है इसका रिस्क होता है, ठीक है, risk for unforeseen prices change of commodity. दो इंपॉर्टेंट डेरिवेटिव्स है, फ्यूचर्स और ऑप्शंस। ठीक है, सबसे पहले फ्यूचर्स पढ़ते हैं। जो फ्यूचर्स होते हैं ना वो एग्रीमेंट करवाते हैं buying for buying and selling of commodity for pre determined delivery price, specify future time के लिए। Future are standardized contract that are traded on future exchange. Future exchange में ट्रेड करते हैं और वो इंश्योर करते हैं हमारे परफॉर्मेंस कॉन्ट्रैक्ट का और रिमूव करते हैं कोई भी इसमें रिस्क होता है तो। ठीक है गाइस, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो एक एग्रीमेंट होता है जिसमें अपन बाय या सेल करते हैं कमोडिटी को पहले से जो डिटरमाइंड प्राइस रहता है ना उसमें और आगे की फ्यूचर के लिए। ठीक है, फ्यूचर जो रहता है ना वो स्टैंडर्ड कॉन्ट्रैक्ट होता है जो कि ट्रेड होता है फ्यूचर एक्सचेंज में। ठीक है, और ये अपने परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से चलता है। देन नेक्स्ट है commodity option contract. Like future, जैसे कि फ्यूचर है, ऑप्शन जो रहता है वो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि यूज होता है हेजिंग के लिए और स्पेकुलेशन के लिए। The commodity option holder has a right, इसके पास राइट है कि इसके पास कोई ऑब्लिगेशन नहीं, राइट है, मतलब वो चाहे तो सेल कर सकता है, चाहे तो खरीद सकता है, जरूरी नहीं है खरीदे या जरूरी नहीं है बेचे। ठीक है, इसके लिए इसको एक छोटू सा प्रीमियम अमाउंट पे करना होता है। ठीक है गाइस, आई होप आप लोग को ये बात क्लियर हुई होगी। अब अपन आगे बढ़ते हैं।
अपन को, अ, डिस्क्राइब करना है characteristic of commodity exchange in India. Guys I don't like this type of questions, वैसे भी ना उसमें आता नहीं शॉर्ट नोट में। इंडिया में क्या हो रहा है, पहाड़ में जा। ठीक है, फोर्थ, फोर्थ, अ, फोर बेनिफिट्स हमको बताना है, ये अच्छा क्वेश्चन है। फोर बेनिफिट्स क्या हो सकते हैं फ्यूचर मार्केट के? Price discovery, price risk management, improvement of product quality, export import competitiveness. ठीक है गाइस, तो पहला देख लेते हैं अपन price discovery based on import regarding specific market information. जैसे कि मार्केट की इंफॉर्मेशन होती है, डिमांड और सप्लाई इक्विलिब्रियम में आता है, weather forecast, expert views and comments, inflation rate, government policy, market dynamic, hopes and fears, buyer seller conduct trading at future exchange. Future exchange में लोग ट्रेडिंग करते हैं, ठीक है। The transfers, the transfers into continue pricing discovery mechanism, इससे ना एक प्राइस डिस्कवरी मैकेनिज्म आता है। The execution of trade between buyer and seller, buyer और सेलर कोई भी फेयर वैल्यू में जब भी ट्रेडिंग करते हैं इमीडिएटली ट्रेडिंग टर्मिनल में, उससे हमको प्राइस डिस्कवरी का मैकेनिज्म आया है। ठीक है गाइस, देन नेक्स्ट है अपना price, price risk management. Hedging जो रहती है ना वो बहुत ज्यादा कॉमन एक है रिस्क मैनेजमेंट के लिए। ये स्ट्रेटेजी क्या करती है, ऑफर करती है हमको एक price risk that inherited in spot by taking an equal opposite position in future market. मतलब क्या करती है कि समझ लो कि ना आप ऐसा सोच रहे हो कि आगे जाके ना मार्केट, ऐसे समझ लो आप सौ रुपए में सामान खरीदो, सौ रुपए का सामान खरीदा आपने और आप एक्सपेक्ट करके रखे हो कि ये ना फ्यूचर में जाके बढ़ेगा और बढ़ के ना एक सौ दस होएगा। जिस दिन ये एक सौ दस होगा ना उस दिन मैं क्या करूँगा, इसको सेल कर दूँगा, आज मैं इसको बाय कर लेता हूँ। आपने सोच के रखा कि आज मैं बाय करूँगा, फ्यूचर में ये रेट तो बढ़ना ही है, इसको, इसको मैं सेल करूँगा करके महँगे में सेल करूँगा। आपने ये सोच के रखा। अब मार्केट की कंडीशन ऐसा हो रही है, आपके दिल में धक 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 हो रही है, और क्या होगा आगे क्या होगा पता नहीं यार। तो फिर आप क्या सोचे यार हेज कर लेता हूँ। हेज, हेज में क्या करोगे आप, अभी आपने बाय हंड्रेड किया है ना तो आप सेल हंड्रेड करोगे। सेल हंड्रेड में क्या होता है, बराबर की चीजें को अपन को आ, करना होता है। ठीक है, देखो यहाँ पे लिखा है ना, आ, हम्म, कहाँ गया, हाँ ये रहा, spot market by taking an equal but opposite position in future market. आप फ्यूचर मार्केट में अपोजिट पोजीशन ले लोगे, जैसे कि यहाँ सेल है तो फ्यूचर में आप क्या करोगे, बाय, और पहले आप क्या कर रहे थे फ्यूचर में सेल, तो ये अपोजिट हो गया, तो ये हेज हो गया। ठीक है, future market are use as a mode of hedger to protect their business in adverse pricing change. Hedging benefit who are involve in trading of a commodity like farmers, processors, manufacturer, exporters. ठीक है गाइस, तो हेजिंग के काम आता है मेनली, ये रिस्क मैनेजमेंट के काम आता है, प्राइस डिस्कवरी के काम आता है। ठीक है, कैसे प्राइस डिस्कवरी होती है अभी अपन डिस्कस किए थे ना, डिमांड सप्लाई ये वो इतना सारा कं-, कंझट होता है, तो उससे हमारा प्राइस पता चलता है कि कौन से प्राइस में ये लोग रेडी हो जाएँगे करने के लिए ट्रेडिंग।
ठीक है, दो पॉइंट डिस्कस हो गया। थर्ड करते हैं अपन प्रोडक्ट की क्वालिटी से भी अपन को फ्यूचर, फ्यूचर्स में अफेक्ट आता है। कैसे देखो, the existence of warehouses are a facility delivery with a grading facility along with the other related benefits provides a very strong reason to upgrade and enhance the quality of a commodity to grade that acceptable by exchange. This ensures uniform standardize of commodity trade, including the terms of quality standards. The quality certified that issue issued by the exchange certified uh, warehouses have potential to become norms of physical trade. मतलब जो फेयर हाउसिंग फैसिलिटी अवेलेबल है ना अपने यहाँ पे एग्जिस्टेंस में है, वो क्या करती है हमको एक बेनिफिट्स प्रोवाइड करती है जिसमें अपन एक स्ट्रॉन्ग रीजन है हमको हमको मतलब स्ट्रॉन्ग रीजन देता है एक तो कि हम अपग्रेड कर रहे हैं अपनी क्वालिटी को, एनहांस कर रहे हैं अपनी क्वालिटी को और एक्सेप्टेबल है जो कि एक्सचेंज से, ठीक है। ये इंश्योर करती है यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड चीज़ों को, ठीक है गाइस, इंक्लूड करती है टर्म्स ऑफ क्वालिटी को भी, ठीक है। तो जो क्वालिटी सर्टिफिकेट है ना वो एक्सचेंज में भी एक्सचेंज में भी चलता है, तो बोल रहे हैं कि ये भी उसमें काम आता है। देन एक्सपोर्ट और import competitiveness. The exporter can hedge their price risk and improve the competitiveness by using the future market. Future market को यूज कर करके ना इन लोग क्या करते हैं, एक्सपोर्टर जो रहते हैं ना वो हेज करते हैं, हेज करके अपने प्राइस रिस्क को कम करके वो अपनी कॉम्पिटिटिवनेस को बढ़ा देते हैं, ठीक है। ठीक है, फिर the majority of a trader have involve physical trade intentionally indeed to purchase नहीं बाय या purchase forwards. The purchase made by the physical market might expose them to the risk, price risk resulting to losses. ठीक है, लॉसेस हो सकते थे बट एग्जिस्टिंग फ्यूचर मार्केट जो है ना वो अलाउ करता है एक्सपोर्टर को कि वो हेज करे अपने प्रपोज परचेज को भी, ठीक है। टेम्परेरीली वो क्या कर सकते हैं, सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं अपनी एक्चुअल परचेज को और फिर रीप कर सकते हैं बाय बाद में बाय करके फिजिकल मार्केट से, ठीक है। अब अब absence in absence of future market, जब फ्यूचर मार्केट नहीं है तो फिर टाइम कंज्यूमर और कॉस्टली रहता था पहले फिजिकल जब था तब, ठीक है। आई होप गाइस आपको फ्यूचर मार्केट का पूरा एडवांटेज पता चल गया होगा, याद हो गया होगा, ठीक है गाइस। अगर आपने प्रैक्टिकली फ्यूचर के क्वेश्चंस बनाए ना तो आपको इजी होगा ये कनेक्ट करने में। देन गाइस आगे देखते हैं role of forward market commission, ठीक है गाइस। चलो देखते हैं कि फॉरवर्ड मार्केट कमीशन क्या होता है। तो देखो गाइस, फॉरवर्ड मार्केट का कमीशन जो होता है ना वो प्रोवाइड करता है हमको एक रेगुलेटरी, ठीक है, एक ओवर ओवरसाइट ऑर्डर जो कि इंश्योर करता है हमारा फाइनेंशियल इंटीग्रिटी, सो that हम लोग अपने सिस्टमैटिक रिस्क को ना गाइस प्रिवेंट कर सके, ठीक है। और ये one of the major operator है ग्रुप्स का, ठीक है। Market integrity that is to ensure that future price are truly aligned with the prospective demand and supply conditions, ठीक है।
मार्केट इंटीग्रिटी जो रहेगी वो फ्यूचर प्राइस को देखते हुए क्या करेगी, अलाइन रहेगी डिमांड के साथ, ठीक है गाइस। और ये प्रोटेक्ट करता है हमारे इंटरेस्ट को, मतलब प्रोटेक्ट करता है कस्टमर के इंटरेस्ट को, ठीक है गाइस। आई होप आप लोग यहाँ तक समझ में आएगा, मैं फिर से एक्सप्लेन कर देती हूँ। फॉरवर्ड मार्केट कमीशन जो होती है ना, वो एक रेगुलेटरी होती है जो कि फाइनेंशियल इंटीग्रिटी प्रोवाइड करती है सिस्टमैटिक रिस्क के लिए, और ये इंश्योर करती है और ये प्रोटेक्ट करती है, प्रमोट करती है इंटरेस्ट ऑफ कस्टमर का, ठीक है गाइस। ये लिमिट करती है on net open position as on closing trading hours, ठीक है। Sometimes limit is also imposed on intraday net opening position. The limit is imposed on operator wise and in some cases also member wise. ठीक है गाइस, जैसी ही ओपन होती है ना, open position as on closing trading hours, तो ये एक लिमिट सेट करती है इंट्राडे की, ठीक है, और ये ओपन होती है उस पोजीशन में, और कभी-कभी ये ना, अ, ऑपरेटर वाइज होती है, कभी-कभी ये मेंबर वाइज होती है, ठीक है। सर्किट फिल्टर्स और limit on price fluctuators to allow cooling of a market in event of upswings और डाउनस्विंग्स इन प्राइस। मतलब कभी-कभी क्या होता है कि ना ये लिमिट देती प्राइस फ्लक्चुएशन को, और कभी-कभी ऊपर बंद होता है, कभी-कभी मार्केट नीचे बंद होता है, ठीक है। स्पेशल, अ, मार्जिन देती है डिपॉजिट करने के बाद, ठीक है, परचेज करते सेल करते अपन प्राइस मूव होता है ऊपर नीचे ऊपर नीचे, ठीक है। और उसके बाद बाय मेकिंग फ्यूचर परचेसेस, इसमें अपन फ्यूचर परचेस कर सकते हैं वगैरह। ओके गाइस, आई होप आप लोग को क्लियर हुआ होगा कि फॉरवर्ड मार्केट कमीशन क्या होता है। अपन एक बार, अ, रिवाइज कर लेते हैं और लर्न करने की कोशिश करते हैं सो that अपन एग्जाम के हिसाब से अच्छे से लिख पाए, ठीक है। तो देखो आप ये लिखना कि फॉरवर्ड मार्केट कमीशन जो होता है ना वो एक रेगुलेटर की तरह काम करता है। जो रेगुलेटर जो रहेगा वो क्या करेगा, वो इंटीग्रेट करेगा सिस्टमैटिक रिस्क को, इंटीग्रेट करके प्रोटेक्ट करेगा और प्रमोट करेगा interest of customers. Okay guys, ये लिमिट करता है opening position, closing hours, clo-, closing trading वगैरह को, ठीक है, इंटरडे ट्रेडिंग में, ठीक है गाइस। उसके बाद फिर सेकंड क्या काम करता है ये, ये लिमिट करता है प्राइस फ्लक्चुएशन को, जो बहुत प्राइस फ्लक्चुएट होता है ऊपर नीचे ऊपर नीचे, उसको क्या करता है, लिमिट करता है। देन एक स्पेशल मार्जिन प्रोवाइड करता है डिपॉजिट करने के लिए, ठीक है। आउटस्टैंडिंग परचेज सेल्स रहते हैं जिसमें प्राइस इधर उधर इधर हिलते रहते हैं उसके लिए, ठीक है गाइस। अब अपन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है अपना short note on commodity exchange. Commodity exchange जो है ना, एक्सचेंज है जहां पर commodity and derivatives product are traded, ठीक है गाइस। जहां पर कमोडिटी और प्रोडक्ट दोनों ट्रेड होते हैं उसको बोलते हैं अपन commodity exchange. Most commodity market across the world trade is in agriculture produce, बहुत सारे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस पे ही है, ठीक है। एंड रॉ मटेरियल्स लाइक अपना वीट, बार्ली, कॉटन, कोका, ये सब हो गया, ठीक है। And contract based on them. This contract can include spot मतलब अभी, फॉरवर्ड मतलब आगे, फ्यूचर मतलब आगे, ठीक है। Options of on futures and some product में इंक्लूड द इंटरेस्ट रेट, ठीक है, इंटरेस्ट रेट भी इंक्लूड करता है और फ्रेट वगैरह भी, स्वैप्स, ठीक है।
तो क्या कह रहा है ये कि कमोडिटी एक्सचेंज जो होता है ना वो बहुत सारी चीज़ों के डेरिवेटिव्स और कमोडिटी प्रोडक्ट जो रहते हैं वो ट्रेड होते हैं मार्केट में, ठीक है। तो क्या-क्या प्रोडक्ट हो सकते हैं ये सब अपन को गिवन है, ये सब कमोडिटी जो है वो ट्रेड होती है मार्केट पे, और उसके लिए अपन को, अ, उसी का जब अपन एक्सचेंज करते हैं तो उसको बोलते हैं कमोडिटी एक्सचेंज, ठीक है। कमोडिटी एक्सचेंज जो होती है ना यूजुअली क्या होती है, एक ट्रेड, ट्रेड फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट होती है ऑन कमोडिटी, ठीक है, as trading contract to receive something and can corn in certain month. A farmer raise corn can sell a future, uh, future contract on his corn. मतलब क्या होता है कि अगर फार्मर जो है वो अगर कॉ-, अ, कॉर्न्स बनाने वाला है, कॉर्न मतलब क्या होता है, वो येलो कलर का होता है ना, भुट्टा, हिंदी में भुट्टा बोलते हैं, ठीक है। तो कॉर्न जो होता है स्वीट कॉर्न खाता अपन वो, ठीक है। तो जो मा-, जो फार्मर है वो कॉर्न अगर उगाता है और वो सोचता है कि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट करूँगा मैं अपने कॉर्न का, which will not be harvested in se-, several month and guaranteed the price he will paid when he will, मतलब जिस दिन जो फार्मर है वो डिलीवरी करेगा कॉर्न की उस दिन उसको क्या मिलेगा, उसके बदले प्राइस मिल जाएगा। तो ये क्या हुआ, एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट और कमोडिटी के ऊपर। अब breakfast cereal producer buy the contract now and guarantee the price will not go up when he is in delivery. जब वो डिलीवरी करेगा तब तक वो प्राइस हाई नहीं होगा, ठीक है। तो इससे क्या होता है, ये अपन, अपन क्या करते हैं कि कस्टमर को प्रोटेक्ट कर लेते हैं प्राइस ड्रॉप होने से और बायर को प्राइस हाई करने से, मतलब दोनों को फायदा हो रहा है। आज जैसे कि मेरे को जो प्राइस में कंफर्टेबल है मेरे को कोई सामान बेचना, और सामने वाला जिस प्राइस पे कंफर्टेबल है खरीदना, ठीक है। मैं हमेशा चाहूँगी कि प्राइस बढ़े, वो हमेशा चाहेगा प्राइस कम हो, ठीक है। तो हम दोनों जिस, अ, पॉइंट ऑफ टाइम पे जिस प्राइस पे अग्री कर रहे हैं वो प्राइस को अपन पहले फिक्स कर देंगे और हम लोग बोलेंगे ठीक है मैं आज उगा रहा हूँ कॉर्न, जितने महीने बाद कॉर्न मिलेगा तो मैं तुमको इसी प्राइस पे दूँगा। हम दोनों अग्री कर लिए, बात खत्म, उसी को बोलते हैं फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, सो इजी, ठीक है। इसमें दोनों को फायदा होता है, उसको भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है गाइस। आगे बढ़ते हैं अब। <coughs> Investor also buy and sell the future contracts in attempt to make a profit and provide liquidity to the system. However, due to the financial leverage provided to trader by the exchange, commodity future trader face substantial risk. ठीक है गाइस, देखो बहुत सारा अटेम्प्ट होते हैं, अपन प्रॉफिट करने के लिए बहुत अटेम्प्ट करते हैं, ठीक है। However due to financial leverage, कुछ कुछ फाइनेंशियल रिस्क की वजह से कुछ कुछ अपन को सस्टेन, अ, कुछ कुछ रिस्क मिलता है अपन को, ठीक है। अ कमोडिटी एक्सचेंज प्रोवाइड करता है हमको rules, procedure, physical, physical for commodity trading, overseas trading practices जो गैदर करे, और कमोडिटी एक्सचेंज ट्रांजैक्शन जो टेक्स प्लेस करे कमोडिटी फ्लोर पे, जिसको अपन पिट बोलते हैं, ठीक है, सर्टन लिमिट्स के लिए।
आई होप गाइस अगर आपका आएगा कमोडिटी एक्सचेंज के ऊपर तो आप अच्छे से लिख पाओगे। मैंने बहुत डिटेल में डिस्कस किया ये पॉइंट। आई होप आप लोग को बेनिफिशियल रहती होगी मेरी वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए, सो that मुझे पता चले कि ये आपके लिए हेल्पफुल है और, और हेल्पफुल वीडियो मैं ला पाऊँ। गाइस जैसे देखिए ना, जब मैं वीडियोस बनाती हूँ ना तो मैं ऐसे स्टूडेंट सोच के बनाती हूँ कि अगर मैं स्टूडेंट हूँ तो मुझे किस किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। बट आपके मन की बात तो आप जानते हो ना, तो मुझे कमेंट करके बताओ ना यार कि कौन से टॉपिक में और वीडियो चाहिए, मैं पक्का बनाऊंगी। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, लॉन्ग हेज और शॉर्ट हेज। गाइस बहुत इजी कॉन्सेप्ट है बट बहुत ध्यान से समझना। देखो गाइस, हेजिंग जो होती है ना उसको अपन यूज करते हैं to hedge our risk and ना, मतलब जो भी आगे अपन सोचे थे उसका अपोजिट होने का डर होता है अगर अपन को, तो अपन क्या करते हैं उसको हेज कर लेते हैं। जैसे कि समझ लो आपने कोई सामान हंड्रेड का खरीदा है, है ना, और आपको डर है कि वो सामान आगे जाकर और कम रेट का हो जाएगा, तो आप तो सोचे थे अभी आप बाय पोजीशन में, मतलब आप बाय करके रखे और आप सोचते सेल करोगे, तो हमेशा अपन सेल सोचते हैं हाईएस्ट रेट में करें, ओके, बट कभी-कभी डर हो जाता है यार नहीं यार प्राइस कम हो गया तो, तो अपन हेज कर लेते हैं। हेज मतलब कोई भी चीज़ का अपोजिट काम करना। अगर आप अभी बाय करके रखे तो सोचे थे फ्यूचर में सेल करूंगी, तो अब आप क्या करो, हेज कर रहे हो ना, मतलब आप सोच लो कि अब आगे जाके मैं इसको बाय करूंगी, तो ये आपका जो सेट ऑफ हो जाएगा एक दूसरे से। आई होप गाइस आपको ये बात क्लियर हुई होगी। ठीक है, अब अपन डिस्कस करते हैं कि कैसे शॉर्ट, शॉर्ट हेज और लॉन्ग हेज क्या होता है। ठीक है, पहले गाइस मैं आपको शॉर्ट हेज बताऊंगी क्योंकि इसमें इजी एग्जांपल दिया हुआ है और आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर हुआ होगा, क्लियर होगा। ठीक है, देखो गाइस, शॉर्ट हेज का मतलब होता है शॉर्ट पोजीशन करना, लंबा या छोटा नहीं होता इसका मतलब। आप कंफ्यूज होके मत सोच लेना कि लॉन्ग मतलब बड़ा और शॉर्ट मतलब छोटा। लॉन्ग मतलब होता है करना बाय, ये अपने एसएफएम की टर्म्स है। ओके, शॉर्ट का मतलब होता है सेल। ओके गाइस, तो ऐसे सोचो कि सेल हेज और बाय हेज क्या होता है। ठीक है, तो मैं आपको वो टर्म्स में समझाती हूँ सो that आपको ज़्यादा अच्छे से कनेक्ट हो पाए। शॉर्ट हेज का मतलब सेल हेज, ठीक है। A sell hedge means sell position in future. Okay guys, मतलब हम सेल करेंगे फ्यूचर में जाके। ओके गाइस, इतना आया। It use by those who long on undergoing assets. अभी जो असेट्स है ना वो आप सोच रहे हो कि मैं बाय, बाय किया हुआ है आपके पास, जैसे कि एग्जांपल में आपके पास हंड्रेड रुपीज का सामान बाय किया हुआ है ना, आपको सेल करना है अब आगे जाके। ठीक है, ठीक है, तो ये बोल रहे it is used for those who long on undergoing assets. आप अभी क्या हो, अभी आप बाय करके रखे हो उसको, तो आप बाद में जाके सेल करोगे। ठीक है, in order to hedge the long position on asset it required to short the position in future. ठीक है, अभी अगर आप असेट में लॉन्ग हो तो आप बाद में जाकर उसको शॉर्ट करोगे, मतलब सेल करोगे फ्यूचर मार्केट में। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया हुआ है कि एक शुगर मिल है उत्तर प्रदेश की, ठीक है, वो प्रोड्यूस करती है शुगर हंड्रेड एम टी हर मंथ, ठीक है। अप्रैल में जब की ना तो वो पच्चीस रुपए के भाव में चल रहा था, ठीक है। The sugar mill apparent that the price lesser than पच्चीस, उसको लग रहा है कि यार आगे जाके ना पच्चीस से कम में बिकेगा मेरा सामान तो करके, उसको बहुत डर लग रहा है, ठीक है। तो वो सोची चलो हेज करते हैं इसको। हेज करने के लिए क्या करी, वो अपोजिट पोजीशन लेगी, ठीक है, फ्यूचर मार्केट में। और क्या करेगी, शुगर मिल जो रहेगी ना वो लॉन्ग करेगी अपने एसेट्स पे, ठीक है। लॉन्ग करेगी एसेट्स में मतलब बाय करेगी, okay. Therefore it need to sell in future, वो अभी बाय करेगी और बोल रही मैं बाद में फिर फ्यूचर को सेल कर दूंगी, ठीक है। तो the number of contract that need to be sold is depend upon the exposure of physical asset and the value one need to cover, ठीक है। तो उसके हिसाब से वो सोचेगी कि कितने कॉन्ट्रैक्ट उसको खरीदना है। मतलब ये क्या कि सीधा सीधा देखा जाए तो शुगर मिल था इसका, उसका प्राइस जो था अभी इस मंथ में टुडे बाईस रुपए का चल रहा था और पच्चीस रुपए का वो सोच रही है कि अप्रैल में चलेगा, ठीक है। और उसके बाद उसका रेट कम हो जाएगा क्योंकि हमारी सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। तो वो सोच रही है कि मैं क्या करूं, अभी शुगर मिल क्या करी, बाय करेगी अभी सोच रही है, ठीक है, और फिर सेल करेगी। Need to sell in future contract, मतलब वो क्या करेगी बाद में बोलेगी कि मैं बाद में आ, सेल कर रही हूँ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट को, ठीक है। तो it need to sell the future contract today. तो आज वो क्या की, आज क्या की सेल कर दी, लिखा है ना sell the future contract today, इसका मतलब क्या आज वो पच्चीस रुपए में सेल की है और फ्यूचर में जाएगी, फ्यूचर ये फ्यूचर होगा तीन महीने का या जितने महीने का भी, अक्सर तीन महीने का होता है। तीन महीने बाद जब फ्यूचर हो जाएगा ना तो वो क्या करेगी, जब जो प्राइस चलता रहेगा ना उसमें जाके बाय कर लेगी। उस समय तो क्या हो जाएगा, सब सामान सस्ता हो जाएगा क्योंकि एक्सेसिव, एक्सेसिव सप्लाई हो जाएगी। तो उस समय समझ लो बाईस का मिला, तो जो सामान उसने पच्चीस का खरीदा था अब वो बाईस का हो गया, इसके बीच का जो डिफरेंस है उतने का वो पैसा कमा ली। I hope guys आपको ये वाली बात ध्यान से समझ में आई होगी कि वो सेल कर रही फ्यूचर को टुडे, मतलब वो फ्यूचर में जो चीज़ सेल करना था उसको आज सेल कर रही है, पच्चीस रुपए के सामान को आज सेल कर रही पच्चीस में, आगे जाके वो चीज़ वो बाय करेगी वो। I hope guys आपको यहाँ तक सारी बातें समझ में आई होगी, शॉर्ट हेज का क्या मतलब होता है। अब अपन लॉन्ग हेज पढ़ लेते हैं, इसका इसके जैसे ही रहेगा और क्या चेंजेस आएगा, ठीक है, देखते चलो। <coughs> Long hedge is one that required a long position, मतलब बाय पोजीशन इन फ्यूचर, मतलब फ्यूचर में जाके अभी अपन क्या कर रहे हैं, अभी फ्यूचर को कॉन्ट्रैक्ट को सेल के फिर जाके बाय कर रहे हैं ना। अब हम लोग ये वाले में क्या करेंगे, बाय अभी करेंगे और सेल करेंगे फ्यूचर को, ठीक है। It issue that to whom, to whom short the asset. देखो एग्जांपल देखो, पेट्रोकेमिकल कंपनी है जो प्रोसेस करती है टेन थाउजेंड ऑयल बनाने के लिए बैरल्स को तीन महीने का टाइम में, ठीक है। ये हेज करना चाहती है वो क्योंकि प्राइस जो है ना वो राइज होते जा रहा है, इसमें प्राइस कम हो रहा था। किसी भी चीज़ का प्राइस अगर कम हो रहा है तो आप कब खुश होगे, जब आप कस्टमर रहोगे, बट ये तो सेलर था, तो इसीलिए उसने ये ट्रिक की कि अभी वो सेल किया और बाद में बाय किया। अब आप क्या करो, प्राइस जो है इसकी क्या हो रही है, राइज हो रही है, अभी भी आप क्या हो, सेलर हो और अभी इसकी प्राइस राइज हो रही है, तो आप क्या करोगे, दिमाग लगा के बोलो ना, आपको तो खुश होना चाहिए, प्राइस राइज हो रही है और बहुत अच्छी बात है, ठीक है, और फिर, अ, वो क्या कर रहा है, अ, plant need to go on future contract of a crude. Spot price में अभी कितने में मिल रहा है वो सामान, 1950 में मिल रहा है, ठीक है। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट में कितने में मिल रहा है, contract, uh, future contract expire 3 month from now is selling for 2200 per barrels, ठीक है, उसको अपन, अ, बेच रहे हैं, 2200 में बिक रहा है वो, ठीक है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है गाइस। बाय गोइंग लॉन्ग मतलब अभी अगर आप सोच रहे हो कि मैं buy on future the petrochemical can lock in the proceeds of 2200, ठीक है गाइस, क्या बोल रहा है ये, क्या कर रहा है, बाय गोइंग लॉन्ग मतलब अभी क्या करें, बाय करें, बाय करेंगे फ्यूचर को कितने रुपए में, इतने में, ठीक है, मतलब बाय करोगे फ्यूचर को, मतलब अभी क्या करोगे, सेल करोगे, ठीक है, तो आप अभी 2200 में सेल कर दो, बाद में जाके फ्यूचर को क्या करना, खरीद लेना, ठीक है, तो उससे क्या होगा, फायदा हो जाएगा अपन को, लॉक इन हो जाएगी प्रोसीड्स ऑफ बाईस सौ, बाईस सौ में लॉक इन हो जाएगा ये चीज़, और फिर हमको 2200 में ही मिलेगा। मतलब कोई भी सामान जो आपको अभी जितने का मिल रहा है 2200 में, वो आगे जाके भी आपको 2200 में ही मिलेगा, ठीक है गाइस। इसको आप इतने रुपए में फ्रीज कर रहे हो, देखो लिखा ना लॉक इन, मतलब फ्रीज कर रहे हो, 2200 का सामान आप आज खरीद लो और ये आपको फिर 3 महीने बाद 2200 में ही मिलेगा, ठीक है। तो इसके प्राइस के राइज होने से फिर आपको नहीं फर्क पड़ेगा, फिर वो चाहे 3000 चले जाए, आपको 2200 का सामान 2200 में ही मिलेगा। इसको बोलते हैं लॉन्ग हेज करना। आई होप गाइस आपको ये क्वेश्चन पूरा क्लियर हुआ होगा, ठीक है। आप इसके बाद नेक्स्ट स्टडी नोट देखेंगे अपन। तो चलो गाइस ये वाला स्टडी नोट कंप्लीट करते हैं आज, जो कि है फाइनेंशियल रिस्क। फाइनेंशियल रिस्क में देखो गाइस, सबसे पहले हमको दिया हुआ है कि ऑपरेशनल रिस्क क्या होता है। Operational risk is a risk that is not inherited guys, जो चला आता रहता है ना इनहेरिटेंट, वो नहीं है, ये अच्छी बात है, लाइक फाइनेंस, ठीक है, सिस्टमैटिक और मार्केट वाइड रिस्क, ठीक है। This risk is remaining after determining financial and systematic risk and include risk resulting from breakdown of internal procedure, people and system. मतलब ये बोल रहा है कि ऑपरेशनल रिस्क जो होता है ना, उसमें से अपन फाइनेंशियल रिस्क के इनहेरिटेंट को हटा देते हैं, सिस्टमैटिक रिस्क को हटा देते हैं, मार्केट रिस्क को हटा देते हैं, तो जो बचता है बेचारा थोड़ा सा, उसको बोलते हैं ऑपरेशनल रिस्क, जो कि इंक्लूड करता है ब्रेकडाउन को, प्रोसीजर को, इंटरनल वाले और पीपल सिस्टम को, ठीक है। तो ऑपरेशनल रिस्क जो होता है ना, operational risk losses include internal fraud, जो भी इंटरनल इनसाइडर ट्रेडिंग, मिसअप्रोप्रिएशन होती है वो सबको इंक्लूड करता है, और external fraud like theft, theft कोई चोरी करके ले गया सामान, कोई भी नेचुरल डिजास्टर आ गया, कोई टेररिज्म अटैक हो गया, तो वो सब चीज़ में कुछ भी, अ, डिस्प्यूट हो गया अपना मर्जर एक्विजिशन में, या फिर टेक्नोलॉजिकल ब्रेकडाउन हो गया, तो उस केस में ऑपरेशनल रिस्क आता है। However operational risk is harder to quantify, इसको अपन को क्वांटिफाई करना थोड़ा मुश्किल होता है, ठीक है guys. Then market and credit risk, वो लोग थोड़े ईजी होते हैं क्योंकि बाहर के रिस्क निकालना ना ईजी होता है।
ये थोड़ा डिफिकल्ट होता है। चलो ठीक है गाइस, यही कर सकता है, अब आगे बढ़ते हैं, आगे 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 बढ़ेंगे हम। How to assess, how to assess and mitigate the market risk. Market risk को कैसे असेस करके मिटिगेट करना है ये सोचते हैं अपन। How to assess and mitigate the market risk. The potential loss, uh, amount due to market risk may be measured in number of ways or convention trad-, uh, traditionally. One conventional is to use value at risk. ठीक है गाइस, पोटेंशियल लॉसेस होते हैं कुछ कुछ due to market risk. Market risk की वजह से कुछ कुछ लॉसेस होते रहते हैं। तो बहुत सारे वेज है, कन्वेंशनल्स है। पहले क्या होता था, one convention is to use a value at risk. Value at risk निकालने का पहले एक तरीका था। The conversion of value of risk as well as establish and acceptance of short term risk management practice. तो कैसे करते थे अपन, एक्सेप्ट करते थे शॉर्ट टर्म, अ, रिस्क को। Okay, however it contain number of limitation assumptions, और इसमें बहुत ज़्यादा अजम्पशंस था और अब क्या हुआ उसमें एक्यूरेसी भी नहीं थी। ठीक है, तो फर्स्ट अजम्पशन तो उसमें ये था कि अपन को ना कंपोजिशन करना है, अ, portfolio measure, measure remain unchange, मतलब मान लेंगे कि पोर्टफोलियो चेंज ही नहीं होगा ओवर द टाइम पीरियड, तो ऐसा तो होता नहीं यार, चेंज तो होगा ही। ठीक है, over the short time horizon the limiting assumption is often regarded as reasonable. छोटे टाइम के तो फिर भी अपन मान लेते कि रीजनेबल है, बट यार आगे जाके पोर्टफोलियो चेंज ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ठीक है, तो फिर वैल्यू रिस्क जो हो गया ना वो बहुत ज़्यादा बेकार सा अजम्पशन हो गया, मतलब उसमें जो अजम्पशन ये है ना कि चेंज नहीं होगा, वो बेकार सा अजम्पशन हो गया। तो market risk can not be eliminated through diversification. तो अपन ये तो देख ही सकते हैं कि यार मार्केट रिस्क को अपन डाइवर्सिफिकेशन करके ना एलिमिनेट नहीं कर पा रहे हैं। Through it can be hedge against, बल्कि वो हेज करना पड़ेगा अपन को उसके खिलाफ। फाइनेंशियल रिस्क जो होता है, मार्केट रिस्क जो होता है, वो इवन इन्फ्लेशन रिस्क जो होता है वो एटलीस्ट अपन, अ, पार्शियली अपन कर सकते हैं कम उसको डाइवर्सिफिकेशन से। ठीक है गाइस, बट तो जो return from different assets are highly unlikely to be perfectly correlated and correlation may sometime be negative. Guys देखो जो रिटर्न आता है ना हर एसेट से वो डिफरेंट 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 आता है और उनका कोरिलेशन कभी-कभी नेगेटिव भी हो जाता है। कोरिलेशन का क्या मतलब होता है, उन लोग कितने एक दूसरे से रिलेटेड है। ठीक है, however the share price are driven by many factor. Share price को निकालने के लिए ना बहुत सारे फैक्टर होते हैं, जनरली हेल्थ ऑफ इकोनॉमी के ऊपर भी डिपेंड करता है इसका कोरिलेशन। ठीक है गाइस, और डाइवर्सिफिकेशन के बेनिफिट भी कम हो जाते हैं, ऐसा कह रही है। ठीक है, If one construct a portfolio by including a wide variety of equities, बहुत सारे वैरायटी के अपन इक्विटी अपने, अपने वैरायटी में रख भी लिए तो It will trend to exhibit same risk and return characteristics. बहुत सारे लोग की ना कैरेक्टरिस्टिक सेम ही होगी रिटर्न और रिस्क की। ओके गाइस, तो फिर इन्वेस्टर जो रहेगा ना वो मे बी अट्रैक्ट हो जाएगा कि यार बहुत सारा है करके। However the history shows that even over substantial period of a time, history बताता है हमको कि बहुत सारे समय से ही चलता आ रहा है कि बहुत सारा रिटर्न जो रहेगा ना वो इंडेक्स फंड में भी experience, so an index fund itself is not fully diversified. मतलब जो इंडेक्स है ना वो खुद ही फुल्ली डाइवर्सिफाई नहीं है। तो great diversification can obtain by diversify across the asset classes. तो वो बोल रहे हैं कि अगर आपको ग्रेट डाइवर्सिफिकेशन चाहिए ना तो आप असेट क्लास में जाओ, ठीक है। असेट क्लास में अगर आप डाइवर्सिफिकेशन करोगे ना तब जाके आपका डाइवर्सिफिकेशन होगा। लाइक कैसे करोगे, कुछ बॉन्ड्स लो, कुछ इक्विटी लो और फिर अपना, अ, कंस्ट्रक्ट करो पोर्टफोलियो, बोल रहा है, ठीक है। मतलब अलग अलग टाइप के इक्विटी लेने से अच्छा तुम इक्विटी, डिबेंचर, बॉन्ड्स ये सब लेके डाइवर्सिफाई करो, ये बोल रहा है। I hope guys आपको कैसे मिटिगेट करना है मार्केट रिस्क ये समझ में आया होगा थ्योरी से, ठीक है। इसके ऊपर शॉर्ट नोट आ सकता है तो आप लिख पाएंगे I hope. एक क्विक रिकॉल कर लेते हैं अपन। देखो इस पहले टेक्निक थी हमारी कि अपन क्या करें कि वैल्यू एट रिस्क को ले लेते हैं, जिसमें अजम्पशन था कि अपना जो पोर्टफोलियो रहेगा वो चेंज नहीं होगा, अनचेंजेबल रहेगा लॉन्ग टर्म के लिए। बट गाइस वो तो विजिबल ही नहीं है, ठीक है, तो वो वाला अजम्पशन चला गया। तो मार्केट रिस्क जो है ना एलिमिनेट नहीं हो सकता डाइवर्सिफिकेशन से, पर हेज से हो सकता है। फाइनेंशियल रिस्क, मार्केट रिस्क जो है और ये, ये अपना इन्फ्लेशन रिस्क है वो आधा मतलब मॉडरेटरी मतलब मॉडरेट मतलब मीडियम वे मतलब डाइवर्सिफिकेशन से हो सकता है, कह रहा था सेकंड पॉइंट, ठीक है। फिर थर्ड पॉइंट क्या बोला हम लोग को कि जो रिटर्न है डिफरेंट असेट से, ठीक है, तो उसका वो लोग को रिलेटेड और को रिलेशन उनका नेगेटिव रहता है, मतलब उन लोग एक दूसरे से रिलेटेड होते ही नहीं है, ठीक है। तो जो शेयर प्राइस उनसे आता है, ठीक है, शेयर, तो फिर वो जो रहेगा ना वो हमारा बेनिफिट कम कर देता है। अगर कोरिलेशन ज़्यादा हुआ ना तो हमारा जो, अ, बेनिफिट है डाइवर्सिफिकेशन से वो कम हो जाएगा। गाइस लॉजिकली समझो ना, डाइवर्सिफाई करना मतलब क्या कि को-, कोई भी चीज़ को अलग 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 चाहते हैं हम, ये अगर चीज़ है तो ये अलग हो, तो ये लोग जितना एक दूसरे से अलग रहेंगे हमारे लिए उतना ही फायदेमंद रहेगा। तो इसलिए बोल रहा है कि, अ, इंक्रीज इन कोरिलेशन, अगर इनका भाईचारा बढ़ जाएगा तो हमारे लिए वो नुकसानदायक है, ठीक है, बट जितने लोग दूर एक दूसरे से उतना हमारे लिए अच्छा है, ठीक है। उसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं। फिर लिया था कि if one construct a portfolio का कोई पोर्टफोलियो कंस्ट्रक्ट, कंस्ट्रक्ट करता है वाइड रेंज ऑफ इक्विटीज का, तो भी से उन लोग की करेक्टरिस्टिक वगैरह सेम मिलती जुलती है, बट अगर अपन उसमें जो, अ, अपन क्या करेंगे उसमें रेंज ही चेंज कर देंगे उसकी, तो फिर वो फुली डाइवर्सिफाई हो जाएगा, क्योंकि इस इंडेक्स जो है वो खुद ही फुली डाइवर्सिफाई नहीं है, इसलिए हम नहीं कर पाते ना। अब अपन क्या करेंगे, इक्विटी में बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करेंगे, तो इक्विटी के साथ बॉन्ड में भी करेंगे, तो उससे क्या होगा वो फुली डाइवर्सिफाई हो पाएगा और हमको बेनिफिट ज़्यादा मिल पाएगा। इसी के साथ गाइस हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जो क्या discuss the different types of credit risk. Credit risk कितने टाइप के होते हैं गाइस? देखो सबसे पहले क्या होगा, डिफॉल्ट रिस्क होता है, काउंटर पार्टी रिस्क होगा, कंसंट्रेशन रिस्क होगा, कंट्री रिस्क होगा। देखते हैं the risk of loss Arising from debtor being unlike to pay, मतलब जो डेटर है वो चाहता ही नहीं कि वो पे करे अपने लोन को, अपने ऑब्लिगेशन को पूरी तरीके से नहीं दूँगा, नहीं दे पा रहा है, whatever more than 90 days हो गए उसको ड्यू हुए, तो उसको अपन बोलते हैं डिफॉल्ट रिस्क, मतलब वो डिफॉल्टर हो गया, वो हमारे पैसे नहीं देगा, ठीक है। देन फिर counter party risk, the risk of loss arise from non performance of counter party in trading activity such as buying selling of commodity. मतलब जो काउंटर पार्टी मतलब आगे वाला, जैसे ये हम है, ये हम है, तो ये जो है वो हमारा काउंटर पार्टी हुआ, तो ये जो है वो अपनी ट्रेडिंग एक्टिविटीज कर नहीं रहा बाइंग सेलिंग के कमोडिटी में, ठीक है। इफ इनएबिलिटी टू परफॉर्म, वो अपना काम कर नहीं रहा है, जो कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन है उसका, वो कम्युनिकेट नहीं हो पा रहा है सेटलमेंट डेट तक, तो काउंटर पार्टी रिस्क होता है वो, ठीक है गाइस। उसके फिर कंसंट्रेशन रिस्क क्या होता है? The risk associated with any single exposure और a group of exposure with the potential to large, large enough losses to threaten a leader core operation. It may arise in form of single name con- concentration or industry concentration. ठीक है, मतलब ऐसा रिस्क जो सिंगल एक्सपोजर से या ग्रुप से होता हो, ठीक है, लार्ज नंबर ऑफ लॉसेस जिसमें हो सकते हो और वो एक लीड करे वो कोर, मतलब समझ लो कि आप बहुत सारे पैसे एक जगह लगाए हो और वो ही लीड कर रहा था और वही अपना जो है वो लॉसेस में चला गया, तो क्या होगा, वो कॉन्सेंट्रेशन रिस्क हो जाएगा। मतलब हमने जिस पे कॉन्सेंट्रेट किया, हमने जिससे सारी उम्मीदें लगाई, उसने हमको धोखा दे दिया, तो वो क्या हुआ, कॉन्सेंट्रेशन रिस्क हुआ। देन कंट्री रिस्क क्या होता है? The risk of loss arising from a state freezing foreign currency payments. Foreign currency payment को फ्रीज कर देते कभी कभी, तो वो कंट्री रिस्क हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है liquidity risk. Market liquidity arises from a situation in which party interested in trading an asset cannot do it because nobody in market want to trade for that asset. Guys, कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई पर्टिकुलरली कमोडिटी पर लोग काम ही नहीं करना चाहते, कोई उसमें पैसा नहीं लगाना चाहता, तो वो हो जाता है लिक्विडिटी रिस्क। मतलब कोई भी पार्टी इंटरेस्टेड ही नहीं है उसमें, उसके ऊपर मार्केट में उसके ऊपर ट्रेड करने के लिए। तो liquidity risk become a particularly important to the party to whom that are about to hold. मतलब जो होल्ड किया उसके लिए प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है, क्योंकि अगर वो होल्ड करके रखे रहेगा और बाकी लोग कुछ नहीं करेंगे तो फ्लक्चुएट ही नहीं होगा मार्केट, तो फ्लक्चुएशन की वजह से जो भी फायदा होता है वो तो होगा नहीं ना, ठीक है। तो देखते हैं आगे क्या लिखा है। Liquidity is become, um, important to party to who hold currently hold the asset since it affect the ability of trade. ठीक है, manifestation of, uh, liquidity of assets is very different from drop to price to zero, zero तक जा सकता है उसका प्राइस। तो इसका इंपॉर्टेंट क्या है, in case drop of asset price to zero, अगर वो प्राइस जीरो तक चला जाता है, ठीक है, तो the market is saying that asset is worthless. तो मार्केट कहना चाहता है कि ये एसेट फालतू का एकदम यूजलेस है, वर्थलेस है। However one party can not find another party interested in trading. Guys, अगर आपके पास कोई सामान है जिसको आप सेल करना चाहते हो, एकदम कॉमन सेंस लगाओ, तो आप चाहोगे ना कि उसका कोई बायर हो, अगर उस चीज़ का कोई बायर ही नहीं है तो वो तो ज़ीरो प्राइस की हो गई ना, अब कोई नहीं खरीदेगा तो उसका प्राइस अपने आप ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो वही बोल रहा है कि can not find any person interested in trading of the asset potential, only a problem of that market participant that finding each other. This is why liquidity risk usually found to be higher in emergence market और a low volume. मतलब कम नंबर पे लोगों को मिलता है, इसकी वजह से ना अब कोई बायर नहीं मिलेगा ना तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा सस्ती भी हो जाएगी, मतलब एकदम कम रेट में भी अपन को सेल करना पड़ेगा अगर कोई मिल भी गया तो, ठीक है। तो ये लिक्विडिटी रिस्क होता है। On other hand funding liquidity risk और risk is a financial risk due to uncertainty of liquidity. और ये जैसी ही फंडिंग लिस्ट रिस्क होती है ना, वो फाइनेंशियल रिस्क हो जाती है अनसर्टेनिटी की वजह से। And institution might lose liquidity if its credit falling. अगर वो जैसे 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 वो फॉल होते जाता है, उसकी जो क्रेडिट वर्थीनेस है वो भी कम होते जाती है और उसका कैश फ्लो एकदम अनएक्सपेक्टेड हो जाता है। सही बात है ना गाइस, अगर कोई खरीदेगा ही नहीं कोई सामान को तो उसकी क्रेडिट वर्थीनेस वैसे ही कम हो जाएगी, उसकी रेटिंग कम हो जाएगी, और उसका फ्लो जो आने वाला है मतलब कैश आउटफ्लो मतलब रिटर्न आने वाला है जो, वो भी अनसर्टन हो जाएगा, पता नहीं कितना आएगा, अनएक्सपेक्टेड रहेगा, ठीक है। और फिर बाकी लोग क्या कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं इस चीज़ को खरीदने से, ठीक है। तो firm can not expose to liquidate risk and if market on which it depend are subject to loss of liquidity, ठीक है गाइस। मार्केट जो है वो डिपेंड हो जाएगा एकदम। गाइस इसके, इसके लिए ना बहुत अच्छा एग्जांपल आया है, गोल्ड जो होता है ना और आईफोन, आईफोन, ठीक है, ये दोनों चीज़ के प्राइस बहुत हाई होते हैं। आप चाहते हो ना कि इसका प्राइस कम हो, तो हम लोग जितने भी बायर ग्रुप है उन लोग अगर पूरे बायर लोग एक हो जाए और सब डिसाइड कर ले कि हम लोग गोल्ड और आईफोन दोनों नहीं खरीदेंगे इन एनी सिचुएशन, अगर उसका प्राइस कितना भी कम हो जाए नहीं खरीदेंगे, ऑटोमेटिकली इन दोनों का प्राइस अपने आप कम हो जाएगा। मतलब लिक्विडिटी रिस्क आ जाएगा इनके अंदर। अभी तो इन लोग बहुत उड़ रहे हैं क्योंकि हम उनको भाव दे रहे हैं, हम उनको खरीद रहे हैं, थोड़ा प्राइस कम होता है हम लोग तुरंत खरीद के वापस उसके प्राइस को बढ़ा देते हैं, थोड़ा प्राइस कम तुरंत खरीद के वापस प्राइस को बढ़ा देते हैं। आप मत खरीदो ना, मत खरीदो दोनों चीज को, कुछ भी प्राइस हो मत खरीदो, अपने आप इवेंचुअली एकदम कम प्राइस में आ जाएंगे इन लोग, फिर खरीद लेना आराम से जितना चाहो, तब तो उसकी वैल्यू ही नहीं रहेगी उतनी, ठीक है गाइस। तो अगर हम लोग उस चीज़ को खरीद रहे इसीलिए उसका प्राइस इतना हाई है, खरीदना बंद कर दो प्राइस अपने आप कम हो जाएंगे, लिक्विडिटी रिस्क आ जाएगा उनके में, समझ रहे हो गाइस। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा पूरी चीज़ एग्जाम्पल से भी। आगे बढ़ते हैं, शॉर्ट नोट हमको बताना है asset backed risk. Asset backed risk क्या होता है? It is a risk that change the value of one or more asset that support asset backed security with significant impact the value supported to security. Guys कुछ सिक्योरिटी होती है ना, उनको खुद नहीं खड़े हो सकते, जैसे कि कुछ लोग होते हैं ना, जैसे बुजुर्ग व्यक्ति होता है, कोई ओल्ड मैन है, तो वो खुद नहीं चल पाता, तो वो स्टिक का हेल्प लेता है, लाठी का हेल्प लेता है, so that he can walk around. तो कुछ असेट्स होते हैं जो खुद से नहीं कर पाते हैं अपने आप को फुलफिल, उनको एक चाहिए रहता है सहारा, तो उसको बोलते हैं असेट बैक्ड रिस्क। मतलब वो असेट के साथ रिस्क उसका चिपका हुआ है, वो बिना रिस्क के चल ही नहीं सकता, ठीक है। तो ये risk that change the value of one और more asset that support the security with significant impact in value. This kind of risk especially arises from securitization transaction where cash flow due to asset are pooled together to issue security. मतलब बोल रहे हैं कि जब अपन सिक्योरिटाइजेशन करते हैं ना ट्रांजैक्शन का, तो जो कैश फ्लोज होते हैं ना, उन लोग क्या करते हैं, पूल हो जाते हैं। पूल मतलब एक साथ आ जाते हैं सारे लोग सिक्योरिटी को इशू करने के लिए, और तब क्या होता है, हमको ये एसेट बैक्ड रिस्क आ जाता है। The, uh, servicing of which backed by the cash flow on which underlying asset, the factor that may cause changes in value of asset backing the security include the interest rate, terms modifications and preparing risk. Guys, जब अपन सर्विस देते हैं, service on which it backed by the cash flow, मतलब कुछ सर्विस देते हैं जिनके बदले में अपन पैसे लेने वाले हैं, ठीक है, तो दैट फैक्टर जो कि चेंज कर देता है वो असेट की वैल्यू को, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं अपन, असेट बैक्ड रिस्क। फिर आता है pre payment risk. Pre payment risk क्या होता है? It's a event when borrower prepays the loan prior to the schedule. समझ लो आपने तीन महीने का टाइम दिया था सामने वाले को और उसने क्या किया, एक महीने में पेमेंट कर दिया, तो प्री पेमेंट हो गया उस चीज़ का। तो जब प्री पेमेंट टेक्स प्लेस होता है तो जो बायर रहता है वो पहले ही पैसे दे देता है। For example the borrower can repay the loan at lower interest rate for another lender. तो फिर उसमें क्या होता है, अगर उसको लोअर रेट, लो रेट में मिल रहा है इंटरेस्ट रेट किसी और लेंडर से, तो वो क्या करेगा, the prepayments result in loss of future interest collection because the loan paid prematurely and harmful for loan backed risk, especially for the long term securities. आया समझ में? समझ लो कि आप, आपको पता था कि तीन महीने बाद पैसे आने वाले हैं, ठीक है, अब वो पैसे आ गए एक महीने पहले, तो दो महीने का जो इंटरेस्ट आने वाला था वो तो चला गया ना, तो वो जो पैसे चले गए इंटरेस्ट के, उसको बोलते हैं अपन प्री पेमेंट रिस्क। कभी-कभी ऐसा होता है कि आ जाता है पहले पैसे जो आने एक्सपेक्टेड ही नहीं रहते हैं, ठीक है। <coughs> A second that, uh, may be more important uh, consequence of pre, uh, prepayment is that unscheduled prepayment of a principal that is distributed among the security according to the priority of a payment reduce the outstanding principal amount and therefore affect the weightage average life. Guys, कभी-कभी अचानक से अगर अपना प्रिंसिपल रिपेमेंट हो जाता है ना, तो उससे अपन तो सोचते हैं इंटरेस्ट कमा के ही मस्त जिंदगी जिएँगे, बट इंटरेस्ट तो आ ही नहीं रहा क्योंकि प्रिंसिपल ही वापस आ गया, ठीक है। तो उस केस पे क्या हो रहा है, अपन ने जो प्रायोरिटी पेमेंट की सेट की थी वो सब इधर उधर हो जाती है, बिगड़ जाती है, ठीक है, और उसके वजह से वेटेज पूरा हमारा एवरेज लाइफ का खराब हो जाता है, ठीक है। If an investor is concerned about the shortening the terms about contracting risk and opposite would be extension the risk, the risk of weightage life of a security extended. In some circumstances, can we borrow a good credit quality that prepay and कभी कभी क्या होता है गाइस, अगर अपन को वापस मिल भी गया ना पैसा तो हो सकता है उससे ज़्यादा बेटर अपन को अपॉर्चुनिटी मिल जाए और अपन वहाँ पर अपना पैसा डाल दे, बट कभी कभी ऐसा नहीं भी होता, तो दोनों ही सिचुएशन है, ठीक है। ये इस पैराग्राफ में लिखा था। गाइस आई होप आप लोग, अ, प्री, प्री पेमेंट रिस्क और अपना एसेट बैक्ड रिस्क दोनों ही समझ आया होगा आपको अच्छे से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब अपन लास्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, देन नेक्स्ट स्टडी नोट आएगा, ठीक है। What is foreign, uh, investment risk, क्या होता है फॉरेन इन्वेस्टमेंट रिस्क? तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट रिस्क जो रहता है ना वो एसोसिएट होता है इन्वेस्टमेंट से, जो कि फॉरेन सिक्योरिटीज में होता है, ऑब्वियसली बात है, ठीक है। Foreign investment risk means looking closely at what is happening, जो भी हैपनिंग हो रहा है कंट्री में, ओरिजिन जहाँ सिक्योरिटी जहाँ पैदा हुआ है वहाँ पर, तो उससे जुड़ा हुआ होता है अपना investment risk. The generally, the general economy of a country will have more some impact, कुछ कुछ इम्पैक्ट होगा फ्यूचर बिजनेस ऑपरेशंस में जो इशू कर रहा है उसको, ठीक है। और ये इन्वॉल्व होता है एक पोटेन-, अ, पॉलिटिकल रिस्क से भी, ठीक है। इंपॉर्टेंस कॉज क्या क्या है इसके, जैसे चेंज होता है अपना ये, अ, एक्सचेंज रेट्स, ठीक है, पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, सोशल इवेंट्स और लैक ऑफ लिक्विडिटी, ठीक है गाइस। ये इजी सा था, ज़्यादा इसको रिवीजन करने की जरूरत नहीं। आई होप आप लोगों को पूरी चीज़ें अच्छे से समझ में आई हो। गाइस अब हम लोग नया स्टडी नोट देखेंगे जो कि financial risk management in international operations, ठीक है। इसका पहला क्वेश्चन देखते हैं जो हमारी थ्योरी में दिया हुआ है कि what is a foreign exchange market, ठीक है। इस फॉरेन एक्सचेंज मार्केट क्या होता है और इसका इंपॉर्टेंस फंक्शन क्या क्या है। तो देखो, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट एक फॉर्म है, फॉर्म ऑफ एक्सचेंज है, ठीक है, ग्लोबल में जो डिमटेरियलाइजेशन करता है हमारे ट्रेडिंग का पूरी, अ, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस, इंटरनेशनल करेंसीज में, ठीक है। Financial centre around the world function that anchors of trading between the wide range of buyers and sellers around the clock with exception of weekend, ठीक है गाइस, समझ गए कि फॉरेन एक्सचेंज मार्केट जो है वो पूरी दुनिया के लोगों को बायर और सेलर जितने भी हैं उनको मिलाता है और उनके बीच में ट्रेडिंग करवाता है। The foreign exchange market determine the relative value of different currencies, ठीक है, रिलेटिव वैल्यूज बताता है अलग-अलग करेंसी की। The foreign exchange market are assistant, assistance internationally trade and investment by enabling the currency conversion, ये करेंसी कन्वर्शन करवाता है। For example it permit business in United States to import goods from European Union's member states, especially from euro, uh, zone members, and pay euros even though its income is in US dollars. It supports direct, uh, Speculation in value of a currency and carry trade speculation based on interest rate differential in two countries. ठीक है गाइस, मतलब क्या बोल रहा है ये कि ये ना परमिट करता है बिजनेस, जैसे कि अगर यूनाइटेड स्टेट्स में अपना आपने इंपोर्ट किया और यूरो, यूरो से किया तो वो लोग क्या करेंगे, यूरोज में पे करेंगे, ठीक है। ऑल्दो वहाँ के वहाँ पे यूएसडी चलता है बट फिर भी सब लोग यू, यू, यूरोज में पे करेंगे। मतलब आप कहना चाहते हो कि ये डायरेक्ट करता है मतलब चीज़ों को, वैल्यू ऑफ करेंसी की और उसमें इंटरेस्ट रेट का जो भी डिफरेंस आता है दोनों करेंट कंट्रीज में, ठीक है गाइस। आई होप आप लोग को यहाँ तक आया होगा समझ में कि फॉरेन एक्सचेंज मार्केट आखिर होता क्या है, ठीक है। ठीक है, फिर ये क्या करता है, कुछ कुछ इसके काम है, जैसे कि सबसे पहले इफेक्ट में लाता है transfer of purchasing power between country, transfer functions के, प्रोवाइड करता है क्रेडिट फॉर फॉरेन ट्रेड्स, ठीक है, फर्निश करता है फैसिलिटी फॉर हेजिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब अपन क्या है, discuss the determinants of foreign exchange. Determinants बताना है, मतलब वही क्या क्या फीचर्स है वही मान लो। इंटरेस्ट रेट डिटर्मिनेंट्स होता है, inflation rate, government, market, investment, speculation. Higher rate of interest for investment in particular currency can be push up the demand for that currency. It will increase the exchange rate in favor of currency. Guys, जैसे इंटरेस्ट हाई होता है ना किसी इन्वेस्टमेंट में, तो पर्टिकुलरली वो चीज़ पुश अप हो जाती है, मतलब इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। और विच उससे क्या होता है, हमारा इंटरेस्ट रेट जो है ना वो भी इंक्रीज हो जाता है और वो हमारे करेंसी की फेवर में होता है, ठीक है। Then inflation rate, different country जैसे अलग अलग है तो उनका इन्फ्लेशन रेट भी अलग अलग होता है। Purchasing power of one currency will depreciate faster the currency of some other country. जैसे जैसे एक कंट्री की बढ़ती जाती है ना, अपने आप डेप्रिशिएट होती दूसरी वाली। It contribute to movement of exchange rate, ठीक है। गवर्नमेंट में इम्पोज रिस्ट्रिक्शंस, गवर्नमेंट जो रिस्ट्रिक्शंस लगाती करेंसी में, आरबीआई जो है, RBI the government may also buy और सेल करेंसी इन ह्यूज क्वांटिटी। जो आरबीआई वो भी बहुत मात्रा में बाय करती है और सेल करती है एडजस्ट करने के लिए एक्सचेंज रेट्स को, ठीक है। उसके बाद देखते हैं market expectations. Expectation on change in government, जैसे गवर्नमेंट चेंज होती है एक्सपेक्टेशन भी चेंज हो जाती है, और taxation policy, foreign exchange, inflation सब कुछ चेंज हो जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है increase in investment opportunities of one country. जैसे ही एक कंट्री की इन्वेस्टमेंट पॉलिसी इंक्रीज होती है दूसरे की अपने आप कम हो जाती है। जैसे कि समझ लो कि एक लाइन में एक दो तीन चार लोग खड़े हैं, जैसे ही एक व्यक्ति आगे जाएगा तो इसका ये मतलब है कि तीन अपने आप पीछे चले जाएँगे। तो नेक्स्ट सीन क्या बनेगा, ऐसे सिर्फ ये आगे नहीं बढ़ा है बल्कि ये लोग भी पीछे हैं, ठीक है। तो ये दोनों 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 नजरिया होना चाहिए। ओके गाइस, तो वही बोल रहा है huge inflow will amount to huge supply of that currency thereby bringing down the exchange rate. जैसे ही कोई भी करेंसी का इनफ्लो ज्यादा हो जाता है उसके प्राइस अपने आप कम हो जाएँगे, और जैसे प्राइस कम हो जाएँगे तो एक्सचेंज रेट कम हो जाएँगे, ठीक है, यही बोल रहा है।
स्पेकुलेशन और ट्रेडिंग मैनेजर इन्फ्लुएंस मूवमेंट, जो स्पेकुलेटर्स होते हैं उन लोग क्या करते हैं, मूवमेंट को क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं एक्सचेंज रेट को बाई करके सेल करके फॉरेन एक्सचेंज को, ठीक है, और उन लोग उसी में ऑपरेट करते हैं। तो ये कुछ डिटर्मिनेंट्स थे हमारे फॉरेन एक्सचेंज रेट के। कौन कौन, interest rate, inflation rate, government, market, investment और स्पेकुलेटर। मतलब कह सकते हैं कि इन लोग जो है वो लोग अफेक्ट होते हैं इन रेट से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अपन, अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट होता है इसका मतलब, उसके बारे में अपन को पढ़ना है। प्रोसेस ऑफ रेजिंग, कैसे अपन इक्विटी रेस कर सकते हैं एडीआर से, अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट से, ठीक है। तो देखो इशू इंटरमीडिएटरी, सबसे पहले एडीआर जो रहेगा ना वो इशू करेगा इंटरमीडिएटरी को, जो कि अपना ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक रहेगा, ठीक है। देन फिर डिपॉजिट करेंगे सिक्योरिटी, जो कंपनी रहेगी ना वो रेस करेगी इक्विटी एडीआर से, और फिर शुड डिपॉजिट द सिक्योरिटी, और फिर वो डिपॉजिट कर देगी अपनी बैंक में जो कि इंडिया में है, ठीक है। उसके जो इंडियन कंपनी रहेगी ना वो ऑथराइजेशन लेगी, ठीक है, ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक से, और फिर इशू करेगी ADR against the security of company in जो कंपनी की इक्विटी शेयर है उसके अगेंस्ट लोग सिक्योरिटी इशू करेंगे। फिर इशू होता है एडीआर। एडीआर जब इशू होता है ना तो जो अपना ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक है ना वो इशू करेगा एडीआर इन्वेस्टर को, ठीक है। इन्वेस्टर को किया इशू उसी रेशियो में जो कि कंपनी की सिक्योरिटीज जो डिटरमाइन किए थे उसमें। फिर रिडम्पशन होता है, इन्वेस्टर जो है वो रिडीम कर लेता है एडीआर जब अप्रोप्रिएट नंबर ऑफ इक्विटी उसके पास आ जाते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर dividend and interest, Indian company जो रहेगी वो इंटरेस्ट पे करेगी डिपॉजिटरी को, और फिर डिस्ट्रीब्यूट करेगी डिविडेंड एडीआर होल्डर्स को। आई होप गाइस आपको ये पूरा प्रोसेस एडीआर का समझ में आया होगा। मैं आपको एक फ्लो चार्ट में समझा देती हूँ। देखो सबसे पहले क्या होगा, अपना ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक रहेगा, ठीक है, जो इशू करता है अपने इंडियन बैंक को, ये इंडियन बैंक है, इंडियन बैंक को क्या इशू कर रहा है, एडीआर, ठीक है, ठीक है। Deposit of ADR company willing to raise, अब जो कंपनी है वो रेस करेगी एडीआर और फिर क्या करेगी, यहाँ पर डलवाएगी, यहाँ पे आ जाएगा ये एडीआर आ गया समझ लो, ठीक है। अब अपन को एथराइजेशन मिलेगा, इनसे एथराइजेशन मिलेगा कि हम इनसे हमको एथराइजेशन मिलेगा कि हम अपने शेयर्स को दे सकते हैं। फिर अपन इशू करेंगे इन्वेस्टर को, ये हमारे यहाँ का इन्वेस्टर है, इंडियन इन्वेस्टर इंटर, ठीक है, उसको उसी रेशियो में देंगे जिस रेशियो में हमको रिसीव हुआ है। उसके बाद ये जो है वो रिडीम करवा सकता है, और जो कंपनी रहेगी वो इंटरेस्ट और डिविडेंड देते रहेगी, हम लेते रहेंगे।
जो कंपनी रहेगी वो पे करेगी इंटरेस्ट, ठीक है, और फिर हम डिविडेंड पे करेंगे एक्सचेंज रेट के बाद इन्वेस्टर को। आई होप गाइस आपको ये कहानी समझ में आएगी। ऐसा क्यों करते, क्योंकि ना बाहर के लोगों को हम पे विश्वास नहीं है, बट हमारे बैंक को हमारे पास विश्वास होता है, इसलिए बैंक जो रहता है ना वो बीच का मीडिएटर बन के हम दोनों के बीच में काम करता है। सीधी सी बात यही है। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who can investment in P notes. P notes में कैसे कौन इन्वेस्टमेंट कर सकता है, ठीक है। तो देखो फॉलोइंग पर्सन जो है ना उन लोग एलिजिबल है पी नोट्स के लिए। Any entity incorporated in jurisdiction that required filling of institutional and or other doc- documents with a register of a company or comparable regulatory agencies or body under the applicable company's legislation in such jurisdiction. कोई भी, कोई भी एंटिटी अगर इनकॉर्पोरेट हुई ना जुरिडिक्शन में तो वो लोग कंस्टिट्यूट कर सकते हैं, ठीक है, डॉक्यूमेंट को, आरओसी को, और उसके बाद एजेंसी को या फिर बॉडी को जो भी जुरिडिक्शन में है। कोई भी एंटिटी जो रेगुलेट कर रही है, ऑथराइज कर रही है, सुपरवाइज कर रही है, बाई कौन कर रहा है उनको सुपरवाइज, ऑथराइज, रेगुलेटर, इन ये अपना सेंट्रल बैंक, ठीक है। तो वो जो बैंक ऑफ इंग्लैंड है, जैसे कि एग्जांपल है, बैंक ऑफ इंग्लैंड हो गया, फेडरल रिजर्व हो गया, हांगकांग मॉनेटरी अथॉरिटी हो गई, ठीक है। ये लोग जो होंगे ना, ये लोग सिमिलर बॉडी होते हैं जो एंटिटी को प्रोवाइड करते हैं। The entity must not be authorized but also regulated by associate bodies. मतलब ना सिर्फ और सिर्फ हम लोग क्या कर रहे हैं, उनको ऑथराइजेशन दे रहे हैं और उसके बाद फिर उन लोग को, अ, रेगुलेट कौन करेगा, ये सारे जो, ये सारे जो नाम दिए ना वो लोग उसको एंटिटी को रेगुलेट करते हैं, ठीक है, मतलब उनका ध्यान रखते हैं, कह सकते हैं एज अ पेरेंट। फिर जो भी एंटिटी रेगुलेटेड हो रही है इन अथॉरिटी से, ठीक है, ऑथराइजेशन और supervised by the security future commission such as this service authority, SEBI, ठीक है। तो फिर, अ, other security of a future authority और a commission in which country state of, मतलब कह सकते हैं कि वो लोग उससे रेगुलेटेड होते हैं। इतना सारा नाम दिया, इसमें से आप याद कर लेना जो पसंद आ रहा है, उन लोग उसको रेगुलेट करते हैं, ठीक है। फिर कोई भी एंटिटी जो मेंबर है सिक्योरिटी की, फ्यूचर एक्सचेंज की, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज की, ठीक है, और बहुत सारे एक्सचेंज होते हैं वहाँ की, ठीक है। तो फिर वो organisation which are the nature of self regulated, तो उनका नेचर ही होगा कि वो खुद ही से सेल्फ रेगुलेटेड होंगे, ठीक है। आर अल्टीमेट अकाउंटेबल, तो फिर उन्हीं लोग जिम्मेदार होंगे रिस्पेक्टिव जो भी, जो भी ये लोग इतने सारे स्टॉक एक्सचेंज के नाम दिए हैं ना, तो इन लोग जो है ना वो लोग खुद से ही अपने आप को रेगुलेट करते हैं और उन लोग खुद ही अल्टीमेटली अकाउंटेबल हो गए उनकी सिक्योरिटीज के लिए, ठीक है। और कोई भी इंडिविजुअल एंटिटी जो होता है सच एज फंड, ट्रस्ट अगर कोई है, तो वो सब लोग जो है वो लोग का जो इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, advisory function must be manage by the entity satisfied the criteria A B C D above, ठीक है। तो उनका जो, जो एंटिटीज है ना उनका इन्वेस्टमेंट को कौन वो करेगा, रेगुलेट कौन करेगा, तो इनमें से कोई भी कर सकता है जो ऊपर दिया है।
ठीक है, तो मैं शॉर्ट में बता देती हूँ कि कौन-कौन पी नोट्स में इन्वेस्ट कर सकता है। तो देखो, जो भी एंटिटी वहाँ पे इनकॉर्पोरेट हुई वो कर सकती है, जो भी एंटिटी रेगुलेट होती है सेंट्रल बैंक से, बैंक ऑफ इंग्लैंड से, ठीक है, उन लोग भी पी नोट्स में क्या कर सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, कोई भी एंटिटी जो कि रेगुलेट हो रही है, ठीक है, रेगुलेट हो रही है, ऑथराइज या फिर सुपर सुपरवाइज वगैरह हो रही है, ठीक है, जो अपनी फाइनेंशियल सिक्योरिटीज़ वाली अथॉरिटी है, सेबी है, इन लोग से, ठीक है, या फिर कोई अपना जो सेल्फ रेगुलेटरी नेचर के होते हैं उनमें से हो रही, तो वो सब लोग पी नोट्स को इन्वेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, और अगर कोई और करना चाहती है तो उनका जैसे कह सकती है अदर कैटेगरी, या फिर कोई भी इंडिविजुअल एंटिटी जो करना चाहती है वो भी कर सकती है। ठीक है, आई होप गाइस आपको यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। अब अपन आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें अपन को क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है issue related to international capital budgeting. ठीक है, कैपिटल बजटिंग का क्या इशू है उसको अपन को खोज के लाना है। तो देखो, the decision to invent invest abroad takes a const, uh, concentrate shape when future project is evaluated in order to ascertain whether the implementation of a project going to add value to investing company. The evaluation of a long-term investment project is called capital budgeting. Guys, capital budgeting का मतलब समझते हो? जब अपन कोई डिसीजन लेते हैं किसी चीज़ में इन्वेस्ट करने का, ओके, और अपन उस चीज़ को इम्प्लीमेंट करते हैं, तो अपन ये सोचते हैं ना कि इसमें कुछ तो वैल्यू एडिशन होना चाहिए इन्वेस्टमेंट कंपनी में और लॉन्ग टर्म में होना चाहिए, तो उसको बोलते हैं अपन कैपिटल बजटिंग। ये एक टेक्निक होती है, ठीक है गाइस, जो कि सिमिलर होती है between the domestic and international, दोनों में सिमिलर ही होती है। <coughs> फॉलोइंग इश्यूज देख लेते हैं आप। Exchange rate fluctuation, capital market segment, ठीक है, international financing arrangements, international taxation, country risk, political risk. ठीक है, तो कैपिटल बजटिंग से, कैपिटल बजटिंग का मतलब समझे, क्या मतलब समझे कि एक ऐसा डिसीजन लेना है जिसमें अपन इन्वेस्ट करेंगे जो कि हमारे असेट में कुछ वैल्यू एडिशन करे लॉन्ग टर्म पीरियड पे। उसके लिए कुछ कुछ फैक्टर्स देखे अपन, जैसे कि पॉलिटिकल रिस्क और क्या देखिए country risk, international taxation, international financing, exchange rates, ये सब। ठीक है, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है गाइस आज का कि who are the participants in foreign exchange market, कौन कौन पार्टिसिपेंट होता है। तो गाइस बहुत इजी क्वेश्चन है ये तो, मस्त एकदम। Last question and easy question क्या है कि कमर्शियल कंपनीज जो होती है वो होती है, बैंक्स होते हैं, हेज अगर कोई कर रहा है तो स्पेकुलेटर्स होते हैं, इन्वेस्टमेंट मार्केट फर्म्स होती है, रिटेल लोग होते हैं, नॉन बैंक फाइनेंशियल होती कंपनीज, और कुछ कुछ मनी ट्रांसफर है और रेमिनेशन कंपनीज होती, ब्यूरोस, वो सारे लोग हमारे कौन होते हैं, पार्टिसिपेंट्स होते हैं। इसी के साथ गाइज हमारी एसएफएम की थ्योरी यहीं पे ख़त्म होती है। I hope आप लोग बहुत मज़े किए होंगे, आप लोग को पूरा चीज़ अच्छे से एक्सप्लेन किया है मैंने, कोशिश किया याद कराने की और आपको समझ भी आया होगा। गाइज हम लोग थ्योरी क्यों पढ़ रही है तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आप लोग से रिक्वेस्ट है कि गाइस प्लीज़ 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 मुझे बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए, so that it will be easy for me to record. Thank you so much for watching this video and don't forget to press that subscribe button and घंटी बजा देना सो that आपको सारी सारी अपडेट्स मिलती रहे। Bye bye guys, bye bye guys, bye.